हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और स्वागत है आपका एडिटोरियल एनालिसिस के video में, जिसमें हम लोग हिंदू के सारे इंपॉर्टेंट editorials को डिस्कस करते हैं और इसके अलावा Indian Express के भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हम लोग इंक्लूड कर लेते हैं। तो चलिए अब इस video को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग जो देखेंगे वो कोट है। कोट के लिए मैं प्रिया को thank you बोलना चाहता हूँ, thank you so much Priya. और बाकी लोगों से भी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग भी कोट्स को भेजते रहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कोट बहुत ही बेहतरीन कोट है, if you don't sacrifice for what you want, what you want becomes the sacrifice. तो आप समझ सकते हैं कि अभी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको बहुत सारे सैक्रिफाइसेस करने होंगे। आप फेसबुक खोलोगे, आपको सभी लोग पार्टी करते हुए दिख रहे होंगे, ठीक है। इवन अगर आप देखोगे कोई ग्रुप में अगर होगे तो वहाँ पे सभी लोग एंजॉय कर रहे होंगे, लूडो खेल रहे होंगे। तो पर आपका ऑब्वियसली यहाँ पे होता है मोटिव कि आपको एक पॉइंट पर सैक्रिफाइसेस ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। अगर आपने ये सारी चीज़ें सैक्रिफाइस नहीं किया तो हो सकता है कि आगे चल के आपको जो आपका ड्रीम है वही सैक्रिफाइस करना पड़ जाए। तो बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ है और बहुत ही छोटी सी चीज़ है, पर अगर आप इसको थोड़ा सा सोचेंगे तो आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि अगर आप कुछ एक चीज़ें अपनी खुशियाँ एक तरह से अभी के टाइम पे सैक्रिफाइस कर रहे हैं तो इसका एक बड़ा आपको अचीवमेंट हो सकता है बाद में, ठीक है। तो बहुत ही बेहतरीन कोट था। अब आगे बढ़ते हैं और आज के आर्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताता हूँ क्यों। आज टोटल जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो टोटल नाइन आर्टिकल्स, आर्टिकल्स और editorials होने वाले हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे हम लोग वही जो सीक्वेंस मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि सबसे इंपॉर्टेंट वाले editorials हम लोग पहले देखेंगे और जो भी लेस इंपॉर्टेंट होंगे उसको बाद में देखेंगे, तो यही सीक्वेंस फॉलो होने वाले हैं। आज के editorials का मैं अगर आपको ओवरव्यू देना चाहता हूं तो सबसे पहला आप एरिया जो एडिटोरियल सामने देख रहे हैं यह मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है आज का, ठीक है। ये इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के बारे में डिस्कस किया हुआ है इन्होंने, और इन्होंने इतना बेहतरीन डिस्कशन किया है, इन्होंने हर एक एंगल को इन्होंने कवर किया है। साथ के साथ यहाँ पे तीन रीज़न बताए हैं जिसके बेसिस पे हमारा जो पॉलिसी का अलाइनमेंट है वो चेंज हो रहा है, या फिर आप कह सकते हो कि हमारी फॉरेन पॉलिसी डिसाइड हो रही है प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप देखोगे तो, क्योंकि इससे ये एक इतना बेसिक आपका एडिटोरियल है जिससे आपका पूरा आईआर एक तरह से बेस बन सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इसीलिए हो जाता है, ठीक है। ये हो गई। फिर दूसरा जो एडिटोरियल हम लोग डिस्कस करेंगे वहाँ पे पैंडेमिक that is Covid nineteen के कारण क्या बेनिफिट्स हुए हैं, क्या चेंजेस आए हैं इस हमारे हेल्थ केयर सेक्टर में, तो उसके बारे में उन्होंने डिस्कस किया है। फिर उसके आगे आप जब बढ़ेंगे तो डाइट के बारे में डिस्कशन किया गया है वहाँ पे, और डाइट का मतलब आप समझ रहे हैं वहाँ पे पॉवर्टी का भी कॉन्सेप्ट आ गया है। वहाँ पे अगर आप देखोगे तो हेल्थ का भी कॉन्सेप्ट आ जाएगा, और हेल्थ और पॉवर्टी का आप जानते हैं कि एक बड़ा इंप्लीकेशन होता है एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, या अनएम्प्लॉयमेंट आप बोल सकते हो। तो ये, ये सब चीज़ें जो हैं ये ऑब्वियसली वहाँ डिस्कस हो जाएंगी। तो तीन लाइन से तीनों आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोगों से तो रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग ये तीनों तो लगातार देख ही लेना। फिर इसके बाद हम लोग आगे देखेंगे हेल्थ केयर सेक्टर में किस तरह से मतलब डेथ्स हुई हैं डॉक्टर्स के, तो वो देखेंगे। फिर rbi के द्वारा यहाँ पे जो एक्स्ट्रा हमारे पास इन्फॉर्मेशन आया है रिगार्डिंग के जो एनपीए है वो कितना बढ़ने वाला है, क्या स्ट्रेस होने वाला है हमारी इकोनॉमी पे, तो वो हम लोग देखेंगे। तो इसके अलावा फिर वही है कि फिर छोटे मोटे आर्टिकल्स जो होंगे उसको भी हम लोग कवर अप करेंगे, ठीक है। तो मैं, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगी। हाँ, और इंडिया श्रीलंका का भी यहाँ पे एक रिलेशनशिप है, वो भी देखेंगे, वो हो सकता है चौथा या पांचवा एडिटोरियल हो। तो ये सारे एडिटोरियल्स बहुत इंपॉर्टेंट है आज के। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप वीडियो देख रहे हो तो पूरी वीडियो को देखना, क्योंकि अगर आपने आज का जो एडिटोरियल है उसको कवर नहीं किया तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि यहाँ से एक क्वेश्चन तो आपका लटक जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आज का देखिएगा, पूरा वीडियो देखिए और आपको खुद ब खुद रियलाइज होगा कि कितने सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आज का वीडियो लंबा होगा, इसकी गारंटी मैं देता हूँ, तो इसलिए प्लीज़ आप लोग मुझे ये लिबर्टी दीजिए कि मैं एटलीस्ट अपने हिसाब से अपनी क्वालिटी मेंटेन करके रखूँ, ताकि मेरा डिस्कशन जो हो वो आपके लिए भी फ्रूटफुल हो। तो हमारा जो सबसे पहला एडिटोरियल है आप देख सकते हैं इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के ऊपर में है। तो यहाँ पे इन्होंने टाइटल में लिखा है needed a map for India's foreign policy. तो मैप का मतलब क्या हुआ, एक फ्रेमवर्क, एक फ्रेमवर्क बनाने की बात यहाँ पे कही जा रही है इनके द्वारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी जो प्रेजेंट बैकड्रॉप है उसमें हम देख सकते हैं कि काफ़ी सारे सेटबैक्स हम लोग झेल रहे हैं। और ये मैंने आपको जितने भी एडिटोरियल्स पढ़ाए हैं आयर वाले, उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन करके बताया है सिचुएशन कि किस तरह से सिनेरियो अभी इंडिया का हुआ हुआ है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स झेल रहे हैं और बहुत सारे डिफरेंट एंगल से झेल रहे हैं, ठीक है, डिफरेंट डायरेक्शन से झेल रहे हैं। तो इसी को इन्होंने बोला है कि यहाँ जो सेटबैक्स हम लोग एक तरह से देख रहे हैं, स्पेशली अपने नेबरहुड में जो देख रहे हैं, तो इसीलिए इंडिया को जो यहाँ पे डिप्लोमेसी की जो ट्रेजेक्ट्री है इसको रिकन्सिडर करने की ज़रूरत है, इसको चेंज करने की ज़रूरत है। तो इसी चीज़ का डिस्कशन इन्होंने यहाँ से स्टार्ट किया है। तो सबसे पहले स्टार्ट में यह बोलते हैं कि अभी हम लोग हाल फिलहाल में ही हम लोग जब भी हम लोग पढ़ते थे विजन के डॉक्यूमेंट या कोई भी आप currentaffairs का डॉक्यूमेंट या कोई भी डिबेट अगर आप देखते होगे, तो वहाँ पे हमेशा से कहा जाता था कि इंडिया जो है वो साउथ एशिया का एक राइजिंग पावर है, एक नेचुरल राइजिंग पावर है, साथ के साथ इंडियन ओशियन रीजन का भी एक नेचुरल राइजिंग पावर है। फिर अगर आप देखोगे तो डी फैक्टो लीडर के तौर पर भी माना जाता था इनको सार्क का। अब सार्क क्या है, तो South Asian Association for Regional Cooperation. अब सार्क में जितने भी कंट्रीज हैं इनका आप नाम अगर हो सके तो कमेंट सेक्शन में बताइए, और ट्रिक भी इससे इन्वॉल्व है तो ट्रिक का भी नाम मुझे बताइए, ठीक है। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें देख लिया। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि हिस्टोरिकल और कल्चरल टाइज हमारा मतलब नेबरहुड में भी रहता था, जैसे नेपाल के साथ है। फिर अगर आप देखोगे तो ट्रेडिशनल गुडविल और अच्छा खासा इन्फ्लुएंस हमारा श्रीलंका और बांग्लादेश के ऊपर में भी था। फिर हम लोग देखते हैं कि काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट हम लोग स्पेशली वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट करते आए हैं, कौन सी कंट्री के, तो अफगानिस्तान के। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो वाइब्रेंट मतलब टाइज भी हम लोग कल्टीवेट करते आए हैं पोस्ट तालिबान स्टेक होल्डर्स जो भी यहाँ पे रहे हैं काबुल के अंतर्गत, तो मतलब हमारा जो अफगानिस्तान के साथ रिलेशनशिप था वो भी बहुत ही बेहतरीन रहा है, ठीक है। और ये जितने भी कंट्रीज अभी हम लोगों ने डिस्कस किए हैं सारे नेबर्स हैं, ठीक है, ये भी ध्यान में रखिएगा। अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे ये भी बताइए, क्योंकि हमने कल ही आपको पढ़ाया है कि इंडिया के कितने नेबर्स हैं, ठीक है, नाम के साथ बताइए।
तो ये हो गया। अब यहाँ पे एक नेबर का इन्होंने मेंशन नहीं किया है नाम, वो म्यांमार, तो कोई बात नहीं। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने इतना सा डिस्कशन किया, यहाँ पे हमें क्या पता चल रहा है? पता चल रहा है कि इंडिया की प्रेजेंस जो है वो साउथ एशिया में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे काफ़ी सारा रिस्पेक्ट भी है इंडिया से रिलेटेड, क्योंकि इंडिया का अगर आप देखिएगा तो इंडिया की लोकेशन इतनी बेहतरीन है कि इनको बहुत सारा बेनिफिट मिला हुआ है। हमारे पास रिसोर्सेज काफ़ी सारे हैं, हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स है, स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स है, तो हमारा बेनिफिट्स काफ़ी सारा है जिसका, जिसको इस्तेमाल अगर किया जाए हमारे नेबरहुड में तो वो बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा। इसके बाद हम लोग जानते हैं कि अगर पॉलिटिकल स्ट्रक्चर भी अगर आप कंसिडर करोगे तो यहाँ पे डेमोक्रेसी है जो कि बहुत ही फेवरेबल है। मैक्सिमम कंट्रीज डेमोक्रेसी को एक तरह से फेवर करती है और ये बहुत ही अच्छी चीज़ मानी जाती है। और इसके अलावा देख सकते हैं कि इन्होंने मल्टीलैटरलिज्म को भी हमारी कंट्री हमेशा से फॉलो करती आई है। हम लोग जानते हैं कि हम लोग कभी भी एक पर्टिकुलर अलायंस की तरफ नहीं गए, हम लोग हर एक कंट्री के साथ अलग-अलग यहाँ पे एक रिलेशनशिप डेवलप करते हैं और साथ के साथ अलायंस बनाते हैं, ठीक है। अलायंस इन द सेंस कि वहाँ पे बायलैटरल रिलेशनशिप बनाते हैं या मल्टीलैटरल रिलेशनशिप बनाते हैं, ठीक है। और मैक्सिमम टाइप हमारा जो हम, हमारा जो मेन फोकस रहता है वो है मल्टीलैटरलिज्म की तरफ। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि सेंट्रल एशियन कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट पे भी हम लोग काम करते आए हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं ईरान का एक आ जाता है यहाँ पे कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो ईरान वाला भी हम लोग अब हाल फिलहाल में न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा देखते आए हैं। तो जितनी भी कंट्रीज़ ऊपर में मेंशन हुई है वो सारी कंट्रीज़ न्यूज़ में आ चुकी हैं अभी तक, ठीक है। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। हाँ, इसमें भूटान का भी एक मेंशन नहीं है, वो भी होना चाहिए था। चाइना का तो ऑब्वियसली मेंशन है ही। तो यहाँ देख सकते हैं कि कम्पीट और कोऑपरेट कर रहे हैं हम लोग चाइना के साथ एक इसी टाइम पे, क्योंकि चाइना भी अगर आप देखिएगा तो साउथ ईस्ट एशिया या फिर इंडियन ओशियन रीजन में ये भी एक अच्छा खासा उभरता पावर हमेशा से रहा है और अब हेजेमन बनने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो दोनों कंट्रीज जैसे चाइना और इंडिया के बीच में लॉन्ग बॉर्डर होता है, ठीक है, बहुत ही लंबा बॉर्डर है, पर फिर भी अगर आप देखिएगा तो लार्जली पीसफुल रहा है। अभी मतलब अभी वाला सिनेरियो के पहले तक बहुत मतलब भी बहुत ही पीसफुल रहा था। हम लोगों ने देखा था इवन गलवान वैली में जो यहाँ पे हम लोग देखा, हम लोगों ने क्लैश, और वो एक तरह से वायलेंट क्लैश हो गया जहाँ पे डेथ्स भी हुई पहली बारी अराउंड फोर्टी फाइव ईयर्स के बाद हुई थी मेरे ख्याल से। तो वो आप देख सकते हैं वो सिचुएशन भी कि वो, वो सिचुएशन भी अभी प्रेजेंट सिनेरियो में वो एक बहुत बड़ा सेटबैक हो गया है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पुरानी बातें। अब आगे बढ़ते हैं कट टू प्रेजेंट। तो कट टू प्रेजेंट में आप देख सकते हैं हम लोग सबसे पहले सिनेरियो क्या है कि अभी न-, एक नेशनल सिक्योरिटी क्राइसिस से हम लोग गुजर रहे हैं अभी प्रेजेंटली, ठीक है। और ये हो सकता है कि 20 सालों में, जो पिछले 20 सालों में पहली बार इतना गंदा सिचुएशन बना है नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड, ठीक है। चाइना का देख सकते हैं, चाइना के साथ, अ, जो एल ए सी के राउंड हम देख सकते हैं कि वेस्टर्न सेक्टर में स्पेशली यहाँ पे स्टेटस को चेंज हो गया है, ठीक है, पहली प्रॉब्लम। दूसरी problem, SAARC is out of joint. हम लोग समझ जानते हैं कि सार्क का जो खात्मा है वो क्यों, मतलब खात्मे की तरफ क्यों जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग पाकिस्तान को आइसोलेट करने की कोशिश कर रहे हैं और पाकिस्तान जो है वो सार्क का पार्ट है। तो यहाँ पे पाकिस्तान को आइसोलेट करने के चक्कर में एक यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन की ही बलि चढ़ने वाली है, ये पॉइंट आ गया।
फिर आगे यहाँ पे आप देखोगे तो नेपाल के साथ हम लोग अभी ऊपर में हम लोगों ने देखा कि कल्चरल टाइज है और हिस्टोरिकल टाइज है, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह जो हमारा दोस्त था यह भी हॉस्टाइल होते जा रहा है, ठीक है, यहाँ पे दुश्मन में ये कन्वर्ट होते जा रहा है। और इसके अलावा सिर्फ क्यों, तो यहाँ पे एक नया मैप हम लोगों ने अडॉप्ट कर लिया और इस कारण से जो भी उनके जो भी दो सिर्फ सिर्फ दो बॉर्डर डिस्प्यूट्स थे वो दो बॉर्डर डिस्प्यूट वापस से सामने आके खड़े हो गए। अब यहाँ पे एक सिर्फ नॉर्मल बॉर्डर डिस्प्यूट के कारण ही यहाँ पे और भी प्रॉब्लम्स खड़े हो रहे हैं। तो अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि दो बॉर्डर डिस्प्यूट मैंने आपको पढ़ाया हुआ है वो कौन से कौन से जगह लोकेशन पे हैं, ठीक है। एक तो फेमस है और दूसरा वाला भी आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं तो नेपाल तक हो गए, पहुंच गए हम लोग। अब श्रीलंका का भी देखिएगा तो टिल्ट जो है वो चाइना की तरफ बहुत ही ज़्यादा हो गया है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि बहुत सारे मैसिव इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हम लोगों ने इंडियन ओशन में जो यहाँ पे चाइना है उन्होंने लिया हुआ है। और यहाँ पे एक तरह से देख सकते हैं कि श्रीलंका में भी वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है चाइना का, तो ये एक पॉइंट हो गया कि चाइना की तरफ टिल्ट है। और इवन अगर देखिएगा तो श्रीलंका अब, अब इंडिया के ऊपर डिपेंडेंस दिखाने की जब कोशिश करती है तो इंडिया के साइड से उतना सपोर्ट नहीं मिल पाता, ठीक है, तो ये पॉइंट हो गया। अब बांग्लादेश के ऊपर आते हैं। अब बांग्लादेश भी अगर देखिएगा तो वो भी हमारी एक फ्रेंडली कंट्री है। इवन अभी हाल फिलहाल में ही एक दो दिन पहले न्यूज़ में पढ़ा था कि कश्मीर डिस्प्यूट में बांग्लादेश ने हमें सपोर्ट किया है, ठीक है, जब पाकिस्तान ने वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट की बात कही थी, मतलब बोला था उन्होंने कि बांग्लादेश का आपका क्या ओपिनियन है, तो उन्होंने हमें सपोर्ट किया बांग्लादेश ने। तो यहाँ पे वही है कि वो भी मिफ्ड हो गए हैं क्योंकि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 आया, अब इस कारण से भी प्रॉब्लमेटिक सिनेरियो हो गया। अब ये जो सी ए एक्ट है इसके कारण अफगानिस्तान में भी बहुत सारा हम लोग प्रॉब्लम्स देखने लगे, ठीक है, यहाँ पे भी प्रॉब्लम आई। दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो अफगानिस्तान में हम लोग जानते हैं कि अभी चेंज सिनेरियो हो रहा है, वहाँ पे मल्टी पार्टी टॉक्स हो रहा है, जिससे एक तरह से वहाँ पे प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन का सॉल्यूशन निकाला जाए, ठीक है। पर यहाँ पे आप देखिएगा कि इंडिया को इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा है, ठीक है, जबकि इंडिया यहाँ पे बहुत बड़ा पार्टी है पर फिर भी इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा, तो ये भी पॉइंट आ गया। अब आगे बढ़ते हैं ईरान की बात। ईरान के साथ कैसे इशू आ रहा है, तो ईरान के साथ इशू आ रहा है, हम लोग जानते हैं कि वहाँ पे हम लोग चाबहार प्रोजेक्ट बना रहे हैं। अब प्रॉब्लम क्या आ गई वहाँ पे, तो हम लोगों ने हाल फिलहाल में ही देखा कि जो चाबहार से लेके जाहेदान तक हम लोगों को जाना था। अब जाहेदान तक पहुँचने के लिए रेल लिंक प्रोजेक्ट में पहले क्या हुआ, पहले उन्होंने बोला कि आ, इंडिया को जो इरकॉन है, इंडिया की जो इरकॉन कंपनी है उसको इन्वॉल्व नहीं करेंगे, पर बाद में फिर इन्होंने बोला कि अभी हो सकता है कि आगे चीज़ को काम को बढ़ाया जाए, तो ये एक तरह से उन्होंने स्टांस ही पूरा चेंज कर लिया अपना। तो ये भी एक प्रॉब्लम है ना, हो सकता है बाद में फिर से स्टांस चेंज कर लें, तो इसलिए यहाँ पे ये भी एक सिनेरियो बना हुआ है। और ईरान वाला और भी कॉन्सेप्ट है, उसको मैं आपको आगे बताऊंगा। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इतने सारे प्रॉब्लम्स आ गए, ठीक है, मतलब वो कहते हैं ना कि जब प्रॉब्लम्स आते हैं तो छप्पड़ फाड़ के आते हैं, तो यहाँ पे इंडिया के पास छप्पड़ फाड़ के अभी प्रॉब्लम्स आए हैं और सिचुएशन अभी काफ़ी ज़्यादा ग्रेव हो गई हुई है, ठीक है। पर यहाँ पे हम लोग ऑब्वियसली अगर आप देखिएगा, अगर एनालिसिस करेंगे इसका प्रॉपरली, तो यहाँ पे हमारे पास हम लोग ऑब्वियसली स्पेसिफिक रीजन को पिन पॉइंट कर सकते हैं इन पर्टिकुलर सेटबैक्स के लिए। और यहाँ पे मेन बेसिक जो चीज़ है जो सेटबैक का है वो है कि हमारी फॉरेन पॉलिसी में कुछ एक चेंजेस करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे इनका वही कहना है कि फॉरेन पॉलिसी को स्टैटिक होने की ज़रूरत नहीं है। अब ऐसा नहीं है कि 10 साल पहले, 15 साल पहले या 50 साल पहले जो फॉरेन पॉलिसी हमारी बन गई उसी को फॉलो करते आना है, नहीं, उसमें चेंजेस लाना है। हमारी पॉलिसी जो है फॉरेन वाली वो डायनेमिक होनी चाहिए, मतलब ग्लोबल पॉलिटिक्स जैसे जैसे चेंज हो रहा है उसी हिसाब से हमारी पॉलिसी भी चेंज होनी चाहिए, ठीक है। तो ये पॉइंट तक पहुँच गए।
तो आगे इनका कहना है, अगर आप देखिएगा यहाँ पे तो ये जो करंट डाउनटर्न देख रहे हैं ये बहुत ही सीरियस चीज़ है, ठीक है। इंडिया के लिए अभी काफ़ी ज़्यादा सीरियस चीज़ है, क्योंकि हम लोग जानते हैं इंडिया को एक स्मार्ट पावर की तरह माना जाता है, तो वो स्मार्टनेस दिखाने की अभी ज़रूरत है, स्पेशली नेबरहुड एरिया में और साथ के साथ एक्सटेंडेड नेबरहुड में यहाँ पे डीपर परसुअल करने की ज़रूरत है, जिससे अपने फॉरेन पॉलिसी के ट्रेजेक्टरी को चेंज किया जा सके, ठीक है। तो इसी चीज़ के बारे में इन्होंने बोला है। और इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर इन्होंने पूरा जो ओवरऑल जितना भी हम लोग सेटबैक्स देख रहे हैं, इसको इन्होंने सिर्फ तीन पॉइंट में इन्होंने एक तरह से उनको एक तरह से इकट्ठा कर दिया है, एक जगह ला दिया है। और तीन पॉइंट के बेसिस पे इन्होंने बोला है कि ये तीन पॉइंट मोर और लेस पूरे चीज़ को, पूरे डिक्लाइन को एक तरह से लिंक करने का काम करते हैं, ठीक है। तीन पॉइंट आपको ईजिली याद रहेगा, आपको कोई दिक्कत भी नहीं आने वाली है। तो तीनों पॉइंट हम लोग देख लेते हैं कि आखिर तीनों पॉइंट क्या है, और बहुत ही गौर से सुनिएगा। तो पहला पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पे कि closer alignment of policy with the US. US का जो लाइन है उससे हम लोगों की जो अलाइनमेंट है उनकी पॉलिसी की तरफ होते चली गई है। वो जैसा करते हैं, वो जैसा एक्शन लेते हैं, या फिर उनका जो भी जियो पॉलिटिकल उनका एक स्ट्रैटेजी होता है, उसी के हिसाब से हमारी पॉलिसी भी चेंज होने लगती है, ठीक है। तो ये पहला हो गया closer alignment of policy with the US line, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है coupling of foreign policy with domestic politics. तो यहाँ पे सिंपल सी चीज़ है कि हमारी जो नॉर्मल डोमेस्टिक पॉलिसी है और डोमेस्टिक, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है जो, उसकी उसका कपलिंग होना, मतलब वो एक तरह से मैच करना फॉरेन पॉलिसी, और जे सेम चीज़, मतलब जो डोमेस्टिक पॉलिसी में चेंजेस लाने की कोशिश कर रहे हैं, सेम पॉलिसी में हम लोग चेंजेस कहाँ कर रहे हैं, अपने फॉरेन पॉलिसी में ही, एक तरह से वो डिसाइड कर रहा है हमारी फॉरेन पॉलिसी को भी, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट ये हो गया। और तीसरा और आखिरी जो पॉइंट है जिसके कारण यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये प्रॉब्लम्स हम लोग इतना सारा फेस कर रहे हैं, वो यहाँ लिखा है ह्यूब्रिस, ठीक है। तो ह्यूब्रिस का क्या मतलब होता है, तो ह्यूब्रिस का मतलब होता है एक्सट्रीम प्राइड, ठीक है, एक्सेसिव प्राइड, या फिर आप कह सकते हैं एक्सेसिव सेल्फ कॉन्फिडेंस। तो इस सेल्फ कॉन्फिडेंस का भी हम लोग पार्ट आगे डिस्कस करेंगे कि कैसे ये सेल्फ कॉन्फिडेंस इंडिया के अंतर्गत एक्सेसिव हो गया है, ठीक है। तो ये तीनों पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और तीनों पॉइंट आपको मैं यहाँ पे एक बहुत ही इंटरलिंक्ड वे में कोशिश करूंगा पढ़ाने का। तो चलिए अब शुरू करते हैं यहाँ पे। तो अब आते हैं यूएस लाइन, सबसे पहली चीज़। तो आप देख सकते हैं कि इंडिया का अगर ऑफिशियल पॉलिसी देखिएगा तो इंडिया की ऑफिशियल पॉलिसी क्या है, मल्टीलैटरलिज्म की। और हम लोग देखोगे अगर आप post cold, cold war era से या फिर आप देखोगे इवन वर्ल्ड वॉर एरा से देखोगे तो उस टाइम से ही हम लोगों का जो मेन मोटिव रहा है वो मोटिव हमेशा से रहा है कि हम लोग नॉन अलाइनमेंट मेंटेन करेंगे, ठीक है। चाहे वो हम लोग प्रेजेंट सिनेरियो में अगर आप देखिएगा तो थोड़ा हम लोग ऑब्वियसली नॉन अलाइनमेंट से मूव कर रहे हैं, पर अभी भी हम लोग मल्टीलैटरलिज्म को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। हम लोग अभी भी ये चाहते हैं कि हमारा जो स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी है वो एक तरह से बेडरॉक रहे हमारी पॉलिसी थिंकिंग का और हमारी पॉलिसी का भी, मतलब फॉरेन पॉलिसी का, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया। अब आगे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्रेजेंट सिनेरियो में क्या हो रहा है कि यह जो हमारी इंडिया की स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी है इसमें स्टडी इरोजन देखा जा रहा है। और ऐसा नहीं है कि यह प्रेजेंट वाले गवर्नमेंट के कारण ही हो रहा है, यह काफ़ी समय से हो रहा है, ठीक है। अब कब कैसे हो रहा है इसको देखते हैं।
तो हम लोग जानते हैं कि अराउंड, अ, 2005 या 2000s में बोलो आप, तो उस टाइम पे यूएस के साथ हमारा देखोगे अगर तो बहुत ज़्यादा जो टाइज है वो डीपन होना स्टार्ट हो गया, एक, अ, मतलब हम लोगों की पार्टनरशिप में डेप्थ आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। और ऐसा यहाँ पे देख सकते हो कि ऐसा नहीं है कि यह जो है मतलब जो एक तरह से स्टार्ट हुआ यह हमारा डीपनिंग, अ, रिलेशनशिप का, तो यहाँ पे हिस्टोरिकल नेसेसिटी थी, इस कारण से यहाँ पे हुआ। ऐसा नहीं है कि इसको हम लोगों ने ज़बरदस्ती किया, उस पॉइंट पर यह करना सही था, इस कारण से हम लोगों ने ये स्टेप लिया कि डीपन हम लोगों ने अपने टाइज को किया यूएस के साथ में, ठीक है। अब आगे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो यहाँ पे डीपन जो होने लगा टाइज, पार्टनरशिप एक तरह से बनने लगी, इससे New Delhi that is our India, हमारा, हमारा जितना भी यहाँ पे पॉलिसीज था वो यूएस के इंटरेस्ट में अलाइन होने लगा, ठीक है। अब इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, वो है ईरान, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि चाबहार पोर्ट से रिलेटेड मैंने आपको बताया था कि चाबहार पोर्ट का जो एग्रीमेंट है ये 2003 में साइन हुआ था। इसके बाद हम लोग जानते हैं कि बहुत समय तक ये डेवलप नहीं हो पाया चाबहार पोर्ट, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में ही इसका 2016 के आसपास ही डेवलपमेंट शुरू हुआ है, ठीक है। 2003 का साइन किया हुआ है, तो ये बीच के 13 साल हुआ क्या आखिर? तो 13 साल में ये जो बीच का आप देख रहे हैं, इसमें प्रॉब्लम क्या हुई थी कि यहाँ पे यूएस जो है वो बेसिकली यहाँ पे सैंक्शन लगाने लगा ईरान के ऊपर में, काफ़ी सारा सैंक्शन लगाया। और इस कारण से क्या हुआ कि इंडिया चूंकि यूएस के जो भी स्ट्रैटेजिक एक तरह से उनका स्टेप्स रहा है, तो उसके, उसके अलाइनमेंट दिखाने के कारण ही यहाँ पे इंडिया जो है वो एक तरह से अंडर प्रेशर आ गया था और सीधे देखा जाए तो यूएस के डायरेक्शन में ही वो मूव करने लगा था, ठीक है। तो ये एक पहली चीज़ आ गई। अब जबकि अगर आप देखोगे तो ईरान का जो चाबहार पोर्ट है ये हमें बहुत बड़ा एडवांटेज देता है। कैसे देता है? तो यह हमें एक ऑल्टरनेट रूट देता है सेंट्रल एशिया की तरफ बाय बाईपासिंग दी पाकिस्तान। तो पाकिस्तान को बाईपास करके, समझ रहे हैं आप कितना इंपॉर्टेंट यहाँ पे इसका ये इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाता है, और इसीलिए इन्वॉल्वमेंट भी इंडिया का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये बात अगर यहाँ पे, इसके अलावा अगर आप देखोगे तो जब वोटिंग की बात आई थी यूनाइटेड नेशंस में, तो इंडिया ने ईरान के अगेंस्ट वोट किया था। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि किस तरह से यूएस के साथ अलाइन होता चला जा रहा है इंडिया, उनकी कैसे फॉरेन पॉलिसी एक तरह से अलाइन होती जा रही है। जबकि यहाँ पे वो क्या कर सकते हैं, न्यूट्रल स्टांस मेंटेन कर सकते थे, पर चूंकि यूएस के साथ अलाइनमेंट है थोड़ा बहुत, तो इस कारण से वहाँ पे उनके लाइन पर वोटिंग चली गई, ठीक है। इसके अलावा अगर, अगर आप देखिएगा तो वहाँ पे जो भी एम्बिशियस गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट थे और इसके अलावा ट्रेड टाइज था, तो वो भी ड्रास्टिकली धीरे धीरे करके कम होने लगा, ठीक है। अब क्या हुआ, 2015 में हम लोग जानते हैं कि जेसीपीओए एक तरह से साइन किया गया। जेसीपीओए का फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। पी फाइव प्लस वन मैंने आपसे ऑलरेडी पूछा हुआ है तो इसलिए मैं पूछूंगा नहीं आपसे। तो जेसीपीओए क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। तो यहाँ 2015 में जेसीपीओए साइन हुआ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर डील के बाद चूंकि यूएस का क्या हुआ स्टांस, यूएस ने एक तरह से सैंक्शंस कम करना शुरू कर दिया, तो यहाँ पे प्र-, यहाँ पे क्या किया, इंडिया ने इस पर्टिकुलर अपॉर्चुनिटी को ग्रैब किया और इसके बाद इन्होंने क्या किया कि जो भी ऑयल का परचेज था उसको इमीडिएटली स्टेप अप कर दिया, ठीक है। इसके अलावा चाबहार में वहाँ पे काम करना जो था, वहाँ का काम उसको एक्सपैंड करना स्टार्ट कर दिया, मतलब फटाफट काम होने लगा। 15 में देख सकते हैं, 2015 में हुआ और 2016 में हम लोग देख रहे हैं कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी गए तेहरान, वहाँ पे एक trilateral connectivity project that is Afghanistan और ईरान के साथ मिलकर साइन किया और फिर उस पर काम चालू कर दिया, ठीक है। 2 से 3 साल के अंतर्गत चाबहार भी कंप्लीट हो गया।
जस्ट आप इमेजिन करोगे दो साल से तीन साल के अंदर का चाबहार भी कंप्लीट हो गया, मतलब वहाँ पे जितने भी दो टर्मिनल थे उसका बनाना कंस्ट्रक्शन उन्होंने चालू ख़त्म कर दिया और अभी भी वहाँ पे काम चल ही रहा है। तो अब देखते हैं 2018 में क्या हुआ। तो अब 2018 में हम देख रहे हैं कि वहाँ के यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने जो जेसीपीओए यहाँ पे जो साइन किया था न्यूक्लियर डील, इससे इन्होंने पुल आउट कर लिया खुद को, ठीक है। अब पुल आउट कर लिया तो पुल आउट होने के कारण क्या हुआ कि यहाँ पे सैंक्शंस री इंपोज हो गए ईरान के ऊपर में। अब यहाँ पे प्रॉब्लम फिर से शुरू हो गई, क्योंकि अब इंडिया देख सकते हैं इंडिया को फिर से यूएस के लाइन को टो करना है। तो वो क्या, उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने जो ईरान से जितना भी ऑयल खरीदना था उसको इंपोर्ट्स को ज़ीरो करने की नौबत आ गई, क्योंकि अगर वो मतलब वो नहीं करते तो फिर यूएस जो है इनके ऊपर, अब यूएस जो कंट्रीज एक तरह से टाइज मेंटेन कर रहे हैं, ट्रेड टाइज, तो उनके ऊपर भी सैंक्शंस लगाने का काम करते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक तरह का डिली डैलिंग हो रहा है, मतलब ये होता है ना कि उछल कूद मच रही है यहाँ पे, कि एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन उछल कूद मच रही है। तो इसी उछल कूद को आप देख सकते हैं कि यहाँ एक तरह का ट्यून जो वॉशिंगटन कर रहा है, दैट इज़ यूएसए, यहाँ पे इंडिया भी उसी हिसाब से एक्ट करना स्टार्ट कर दिया था, इंडिया की भी पोजीशन उसी हिसाब से चेंज होने लगी। और इसी बीच अगर आप देखिएगा तो इसी बीच हमारा जो यूएस के साथ डिफेंस टाइज है और मिलिट्री टाइज है ये भी बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि वॉशिंगटन क्या चाहता है हमेशा से, यूएस का हमेशा से क्या मतलब रहा है इंडिया के साथ, तो इन हमेशा से ये रहा है कि वो चाहते हैं कि इंडियन ओशन में एक इंडिया जो है वो एक बड़ा रोल प्ले करे, ठीक है। क्योंकि अब बड़ा रोल प्ले करने का भी यहाँ पे स्टांस देखिए क्या है यूएस का। यूएस बेसिकली चाइना को कंटेन करना चाहता है, ठीक है। तो यहाँ पे चाइना को कंटेन करने के लिए ही ये स्टांस इन्होंने बनाया कि इंडिया को पुश किया जाए। अब इंडिया को उनके मतलब एक तरह से उनके सामने खड़ा कर रहे हैं ना आप। अब यहाँ पे इंडिया के पास उतनी ऑब्वियसली काउंटर तो कर ही सकता है इंडिया, पर उतनी भी पावर अभी नहीं है ना, उतने सक्षम नहीं हो पाए हैं हमें हम लोग अभी कि चाइना के स्टांस को एकदम से हम लोग काउंटर करें। पर यहाँ पे चूंकि अब यूएस ऐसा चाहता है तो ऑब्वियसली पॉलिसी भी हमारी वैसी ही होनी चाहिए। अब चूंकि यहाँ पे यूएस जो है वो चाहता है कि इंडिया जो है इंडियन ओशन रीजन और पैसिफिक रीजन में यहाँ पे अपना रोल जो है वो बड़ा करे, तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, इंडिया के साथ और भी ज़्यादा मिलिट्री टू मिलिट्री कोऑपरेशन को बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। अब जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लमुआ साइन हुआ, यहाँ पे इन्होंने कॉमकासा मेंशन नहीं किया है, कॉमकासा साइन हुआ। लमुआ क्या है, तो logistics exchange memorandum of agreement, ठीक है, ये हो गया। अब लमुआ के बारे में आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए और कॉमकासा का फुल फॉर्म और उसके बारे में मुझे बताइए, ठीक है। bpsc में क्वेश्चन भी आया था कॉमकासा के ऊपर में। तो अब ये आप देख सकते हैं कि यहाँ तक हम लोग पहुँच गए कि किस तरह से एक्सपेंशन हो रहा है मिलिट्री टू मिलिट्री कॉपरेशन का। अब इसके अलावा, अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे चाइना के सामने खड़ा कर दिया। अब प्रॉब्लम क्या आती है यहाँ पे, प्रॉब्लम यहाँ पे ये आ रही है कि यही रीज़न हो सकता है कि जो एलएसी में हमारा जो स्टैंड ऑफ एक तरह से हम लोग देख रहे हैं, जो कि हम लोग अभी समझ रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा लोकलाइज्ड कॉन्फ्लिक्ट है, पर ऐसा नहीं है। यह एक हो सकता है कि बीजिंग का यह एक लार्जर स्ट्रैटेजिक मूव हो, ठीक है। ऑब्वियसली वहाँ के PLA that is People's Liberation Army के द्वारा ही स्टार्ट किया हुआ एक बड़ा स्ट्रैटेजिक मूव हो जो कि इंडिया को काउंटर करने के लिए हो।
और हम लोग यहाँ पे इंडिया को काउंट, मतलब जो चाइना है वो इंडिया को ही काउंटर नहीं करना चाहती है, वो इनडायरेक्टली इंडिया को काउंटर करके वो ऑब्वियसली यूएस की तरफ जाना चाहती है, यूएस को ही एक तरह से दिखाना चाहती है कि आप एक पर्सन को खड़ा कर रहे हो तो मैं उस पर्सन को ऑब्वियसली सप्रेस कर सकता हूँ। तो इसी चीज़ के बारे में आप एक तरह से समझ सकते हैं। तो यहाँ पे वही है कि बीजिंग बेसिकली इंडिया को एज अ यहाँ पे यूएस का डिफैक्टो अलाई की तरह ट्रीट कर रहा है और इसीलिए ऐसा बिहेवियर है। और आप इसको बहुत ही ईजिली रिलेट कर लोगे, यूएस और चाइना के बीच में ट्रेड वॉर चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे वही है कि एक तरह का डीस्टेबलाइजेशन करना है। अब जैसे दोस्त, दोनों दोस्त हो गए, मतलब, अ, बोलते हैं ना कि आपके दुश्मन का दुश्मन इज दोस्त, तो वही वाला हाल यहाँ पे है कि यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है कि इंडिया के साइड से अगर आप देखोगे तो दुश्मन है, ठीक है, चाइना, फिर यूएस के लिए भी दुश्मन हो गया, तो इस कारण से इंडिया और यूएस की दोस्ती हो गई। तो ये आप एक तरह से लेके चल रहे हो। अरे खाली ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये पर्टिकुलर एक ही स्टांस है, मतलब एक यहाँ पे समझाने के लिए यहाँ पे फिट बैठ रहा है इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली यही चीज़ को डिस्कस इन्होंने करके बताया। और बीजिंग ने बेसिकली क्या किया, बीजिंग ने यहाँ पे इसी तरह से रिटेलिएट कर, करके यहाँ पे एक तरह से बॉर्डर का जो स्टेटस है वहाँ पे फोर्सफुली ऑल्टर करने की कोशिश कर रहे हैं स्टेटस को को। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंडिया के लिए भी एक बहुत रिस्की मैसेज है, साथ के साथ यूएस के लिए भी एक मैसेज है कि चाइना का बिहेवियर कैसे यहाँ पे चेंज हो रहा है। तो मेरे ख्याल से जो यहाँ पे पहला पॉइंट है, यहाँ पे alignment of policy with the US line, ये आपका 100% क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पे। तो सेकंड पॉइंट हम लोगों ने क्या बताया था, यहाँ पे पढ़ा था कि coupling of foreign policy with domestic politics. तो यहाँ पे बेसिकली जो भी पॉलिटिकल डिसीजंस लिए गए हैं डोमेस्टिक, अगर आप देखोगे मतलब इंडिया के टेरिटरी के अंतर्गत जो, जो भी डिसीजंस लिए गए हैं, तो इसका भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है हमारे फॉरेन पॉलिसी पे और हमारे फॉरेन रिलेशंस पे सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने इसी चीज़ को डिस्कस किया है और ये सेकेंड पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हमारे फॉरेन पॉलिसी को डिटरमाइन करने में काफ़ी अहम भूमिका निभा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बोला गया है कि एटलीस्ट दो ऐसे डिसीजन है गवर्नमेंट के जिसको हम लोग यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं जो कि हमारे फॉरेन पॉलिसी कॉन्सिक्वेंसेस को एक तरह से डिटरमाइन करने का काम किया है। अब यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि कोई भी गवर्नमेंट अगर जो डोमेस्टिक पॉलिसी बनाती है तो वो ऑब्वियसली डोमेस्टिक ऑडियंस या फिर सिटीजन्स को ध्यान में लेके बनाती है, पर इसका कभी-कभी कॉन्सिक्वेंसेस हमें फॉरेन पॉलिसी पे भी देखने को मिल जाता है। अब जैसे बेस्ट एग्जांपल आप देख सकते हैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, यहाँ पे जो स्टार्टिंग में मेंशन किया था इसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने बताया है। पहला हो गया passing of citizenship amendment act. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर एक्ट में आखिर क्या किया गया था। तो यहाँ पे ऑफिशियल नैरेटिव यही है कि इंडिया बेसिकली यहाँ पे सिटीजनशिप ऑफर कर रहा है उन सारे परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ को जो कि select countries in the neighbourhood में लाई करते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अब यहाँ पे आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ आखिर कौन से कौन से कंट्री से यहाँ पे हैं जिनको मिलने वाला है, ठीक है। आपको अगर शॉर्ट फॉर्म के तौर पर याद होगा तो बाप कंट्रीज है, पर फिर भी आप मुझे नाम बताओ कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे पहली चीज़ आ गई सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। अब इसके कारण हम लोगों ने स्टार्ट में ही डिस्कस कर लिया था कि किस तरह से बांग्लादेश में भी इस, इसका जो है, मतलब इसके अगेंस्ट बोला गया, और इवन अफगानिस्तान के भी अगर देखिएगा तो उनको भी थोड़ी सी चिड़चिड़ मची इसके लिए। अब यहाँ पे दो प्रॉब्लम, यह जो ये पर्टिकुलर डोमेस्टिक पॉलिटिक्स का डिसीजन है इसके कारण दो प्रॉब्लम आए। तो यहाँ पे आप एक पहली चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पे पहला प्रॉब्लम क्या है तो वो है यहाँ पे रीजनलाइजेशन हो रहा है बेसिकली डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स का जो कि हमारी कंट्री में है, इनका एक तरह से रीजनलाइजेशन हो रहा है और इसका आफ्टर इफेक्ट्स अगर आप देखिएगा तो इंडिया के नेबरहुड पे पड़ रहा है। यहाँ पे नेबरहुड में हमारे ऐसे कई सारे लॉन्ग टाइम फ्रेंड्स हैं जो कि उनका ही बिहेवियर अगर आप देखोगे तो चेंज हो रहा है और यही कंट्रीज आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इंडिया के इस पर्टिकुलर मूव से अपसेट हो गए। तो पहला इंप्लीकेशन हम लोग देख रहे हैं सीएए का। अब दूसरा इंप्लीकेशन अगर आप देखिएगा तो चूंकि यहाँ पे मुस्लिम्स इन्वॉल्व हैं तो इसी चीज़ से रिलेटेड यहाँ पे हो जाता है कि जितनी भी मुस्लिम कंट्रीज हैं फिर उनका भी स्टांस हमारे तरफ जो है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक नया टाइप का वेज, वेज का मतलब होता है कि एक दरार टाइप की बन गई उन कंट्रीज़ के बीच में जो कि मुस्लिम मेजॉरिटी हैं, और साथ के साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले वो इंडिया के मतलब तरफ फ्रेंडली हुआ करते थे और साथ के साथ इंडिया में आ गया, तो दोनों के बीच में बीच में एक दरार टाइप की क्रिएट होने लगी इस पर्टिकुलर मूव के कारण, ठीक है। तो दोनों हम लोगों ने देख लिया सीएए के कारण क्या क्या प्रॉब्लम्स आई। अब यहाँ पे आप अगर आप देखोगे तो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री सिर्फ यहाँ पे पाकिस्तान को मत इंक्लूड करिए, यहाँ पे अगर आप देखिएगा वो तो हमारा ट्रेडिशनल राइवल है, पर यहाँ पे देखोगे तो बांग्लादेश के साथ हमारी रिलेशनशिप जो है इस पर्टिकुलर मतलब सीएए अमेंडमेंट के कारण होने लगी। इसके अलावा यहाँ पे हम लोग एक और नई चीज़ लेके आ गए, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें बताया जा रहा है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन के बारे में कि गवर्नमेंट बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्रेजेंट सिनेरियो में बैक ऑफ कर गई है इससे, पर वही है कि आगे चल के यहाँ पे हो सकता है कि आ जाए, क्योंकि जो सीएए का पार्ट है उसमें यहाँ पे मेंशन किया हुआ है इस चीज़ के बारे में, तो हो सकता है कि इसको ऑब्वियसली इंप्लीमेंट आगे चल के किया जाए, ठीक है। तो ये एक आ गई। उसके अलावा अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे बाकी कंट्रीज जितने भी हैं तो उन कंट्रीज के अंतर्गत देख सकते हैं कि यहाँ पे एक पॉलिटिकल रेटोरिक बन गया है अगेंस्ट इंडिया, ठीक है। तो ये भी एक बात आ गई। और यहाँ पे इंडिया के अंतर्गत अगर आप देखिएगा तो ये भी एक पॉलिटिकल रेटोरिक बन गया है कि हमारी कंट्री के अंतर्गत ही कई सारे टर्माइट्स हैं जिनको हटाने की ज़रूरत है। आप जस्ट देख सकते हैं कि यहाँ पे टर्माइट्स इनको टर्म किया गया है, जो भी लोग हैं जो बाहर से आए हुए हैं उनके लिए। तो यहाँ पे एक पॉइंट ये आ गया। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो बांग्लादेश को यहाँ पे दो प्रॉब्लम्स हुई, तो यहाँ पे बांग्लादेश की प्रॉब्लम को ही एक तरह से सॉर्ट आउट करने के लिए इंडियन एनवॉय जो है ढाका में वो कोशिश कर रही है कि जो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना जी, तो उनसे बात करने की, और चार एक महीने से कोशिश कर रही है पर अभी तक बातचीत नहीं हो पाई है इस चीज़ से रिलेटेड। इसके अलावा अफगानिस्तान में ऑब्वियसली इंडिया के अगेंस्ट प्रोटेस्ट हो रहे हैं, तो आप ये भी देख सकते हैं। तो सीएए जो कि एक हमारा मतलब डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से रिलेटेड एक मूव है, इसका हम लोग इंप्लीकेशन हम लोगों ने देख लिया। अब दूसरा देखते हैं, दूसरा आखिर पॉइंट क्या हो सकता है, आप खुद गेस करिए। तो दूसरा पॉइंट है ऑब्वियसली यहाँ पे जो एब्रोगेशन हम लोगों ने किया था special status of Jammu and Kashmir, इसका भी बहुत बड़ा इंप्लीकेशन देखा गया है। अब यहाँ पे चाइना का भी एंगल आ जाएगा तो उसको भी हम लोग देख लेंगे। तो सबसे पहली चीज़ अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे जो रूलिंग पार्टी का बहुत बड़ा सपोर्ट बेस था इस पर्टिकुलर मूव के लिए कि जम्मू एंड कश्मीर को यहाँ पे मतलब उसका स्पेशल स्पेशल स्टेटस खत्म किया जाए और साथ के साथ यहाँ पे एक तरह से ट्रू इंटीग्रेशन देखा जाएगा, बोला जा रहा था कि ट्रू इंटीग्रेशन हुआ है जम्मू एंड कश्मीर का। और स्टार्ट में हम सभी को लग भी रहा था कि हो सकता है आने वाले समय में, हो सकता है एक या दो महीने में ही सभी सिचुएशन ठीक हो जाएगी, पर उस टाइम के अगर एडिटोरियल जो लोग पढ़ते आए होंगे उस टाइम पे भी जितने भी एडिटोरियल्स थे वहाँ पे एक्सपर्ट्स ने बोला था कि यहाँ पे जो चीज़ें हैं ये इतनी जल्दी नहीं होने वाली हैं ठीक। और हम लोग अभी प्रेजेंट सिनेरियो में देख रहे हैं अभी एक साल होने जा रहा है, पाँच अगस्त जो आने वाला है उस दिन एक साल हो जाएगा इस पर्टिकुलर डिसीजन को।
तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे सस्पेंशन होने मतलब यहाँ जो एब्रोगेशन है, एब्रोगेशन स्पेशल स्टेटस का होने के बाद यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कश्मीर के अंदर, जम्मू एंड कश्मीर या कश्मीर वैली वाले एरिया में आप देख सकते हैं कि फंडामेंटल राइट का सस्पेंशन अभी भी चल रहा है। वहाँ आप जानते ही हैं, हम लोगों ने हाल फिलहाल में आर्टिकल में देखा था कि फोर जी इंटरनेट कभी तक बंद है, ठीक है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स अभी भी वहाँ पे सस्टेन कर रहे हैं। और हम लोगों ने अभी हाल फिलहाल में जो तीन महीने के आसपास का लॉकडाउन देखा था, इमेजिन करिए कि वहाँ के लोग उस, उसी चीज़, उसी लॉकडाउन को फेस कर रहे हैं, तो वहाँ की सिचुएशन कैसी होगी। तो अब कश्मीर वाला प्रॉब्लम को एक तरह से डिस्कस करने की जगह पे यहाँ पे इसका रेमिफिकेशंस देखते हैं। तो रेमिफिकेशंस क्या पड़ा इसका, तो सबसे पहली चीज़ इंडिया की जो रेपुटेशन थी कि एक रिस्पॉन्सिबल डेमोक्रेटिक पावर है, वो एक तरह से रेपुटेशन वो पूरी तरीके से डैमेज हो गई, पहली चीज़। दूसरी चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान ने इस पर्टिकुलर चीज़ को एज अ प्रोपेगेंडा वेपन की तरह इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया, तो ये पॉइंट आ गया। अब यहाँ पे आप ये मत सोचो कि यहाँ पे जो डिसीजन लिया है गवर्नमेंट ने हमारी, हमारी वो इंडिया के रेपुटेशन को खत्म किया, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे यह जो डिसीजन था कि स्पेशल स्टेटस हटा देना, ये ऑब्वियसली हमारे इंटरनल पॉलिटिक्स से रिलेटेड है और हमारा इंटरनल मैटर है, पर इससे नहीं, पर यहाँ पे जो सस्पेंशन हो रहा है फंडामेंटल राइट्स का, जो कि कश्मीरी लोग एक तरह से फेस कर, फेस कर रहे हैं, तो और जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू के लोग भी फेस कर रहे हैं, तो इससे रिलेटेड है कि यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स का जो सस्पेंशन है ये हमारी डेमोक्रेटिक जो पावर है या फिर डेमोक्रेटिक एक, एक बना हुआ है लोगों के सामने इमेज, तो इस इमेज को एक तरह से तार तार कर रहा है। अब हमने सोचा था कि सब कुछ वहाँ ठीक हो जाएगा, वहाँ की जो मिलिटेंसी है वो एक तरह से क्वेल हो जाएगी, वैली जो है वो एक तरह से वायलेंस से एक तरह से बाहर निकल जाएगा, पर अभी नियरली एक साल होने जा रहा है और अभी भी वहाँ पे सिचुएशन वैसी ही है, उल्टा बदतर होते जा रही है समय के साथ, ठीक है। ऑब्वियसली वहाँ पे जितने भी मिलिटेंट्स हैं उनका हम खात्मा तो देख ही रहे हैं, और अभी हाल फिलहाल में ही न्यूज़ में आया था कि बोला जा रहा है कि वहाँ पर जीरो मिलिटेंट्स हो गए हैं, पर वही है कि सिचुएशन अभी भी ग्रेव है और कभी भी वहाँ पर फिर सिचुएशन खराब हो सकती है। तो यहाँ पे अगर देखिएगा तो जो यहाँ पे स्टेटस को बेसिकली जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड चेंज किया गया, और साथ के साथ यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि बाइफर्केशन किया गया, और इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो उनका जो स्टेटस था स्टेट का उसको हम लोगों ने रिड्यूस करके यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट कर दिया। तो इसके कई सारे रेमिफिकेशंस हो गए। तो एक तो पाकिस्तान का देख लिया, दूसरा हम लोगों ने देख लिया कि बाहर की कंट्रीज़ में हमारा जो रेपुटेशन है वो थोड़ा नीचे गया, और चाइना के साइड से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एग्रेसिव थोड़ा मूवमेंट चालू हो गया, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये वाले एरिया में लद्दाख के साथ बॉर्डर शेयर करता है, तो चाइना को भी यहाँ पे एक तरह का स्टांस क्रिएट हो गया कि चाइना को लग रहा था कि अब हो सकता है कि अक्साई चीन वाला एरिया या फिर बाकी जो एरियाज हैं उसके ऊपर भी इंडिया का, इंडिया की गवर्नमेंट जो है वो प्रभुत्व दिखाना शुरू कर सकती है। और ये वाला जो एंगल है ये हम लोगों ने ऑलरेडी पहले डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये पॉइंट आपका सेकंड वाला पॉइंट है, that is coupling of foreign policy with domestic politics वाला क्लियर हो गया होगा। अब तीसरे पॉइंट पे आते हैं। तीसरा पॉइंट यहाँ पे बेसिकली मैंने आपको बताया था हिब्री के बारे में। तो हिब्रीज का मतलब क्या होता है, मैंने आपको समझाया था कि एक्सेसिव प्राइड या फिर सेल्फ कॉन्फिडेंस, कुछ ज़्यादा ही प्राइड होना। तो यहाँ पे इसी चीज़ को बताया जा रहा है कि बेसिकली अभी प्रेजेंट सिनेरियो में क्या सिचुएशन बन गई है कि एक तरह से हम, हम हमारी गवर्नमेंट के अंदर भी आप कह सकते हो या हमारे अंदर भी कह सकते हो कि एक मिसप्लेस्ड कॉन्फिडेंस है कि हम लोग बहुत मतलब अच्छे राइजिंग पावर हैं और हमारी चीज़ों जो अगर देखोगे तो सिचुएशन काफ़ी बेहतर है। पर यहाँ पे ये जो मिसप्लेस्ड कॉन्फिडेंस है यही हो सकता है कि हमें आगे चल के एक और भी ज़्यादा खतरनाक सिचुएशन क्रिएट कर दे।
तो यहाँ पे आप सोच रहे होगे कि मिसप्लेस्ड कॉन्फिडेंस वाला पार्ट आप कहाँ पे एक तरह से राइजिंग पावर की तरह दिखाने के बाद कहाँ आ गए। तो पहला पॉइंट आप देख सकते हो नेपाल के साथ जो बिग ब्रदरली एटीट्यूड एक तरह से है, बांग्लादेश भी, भी आप देख सकते हो, फिर भूटान वाला जो एरिया जो हम लोग डोकलाम वाला देखा था हम लोगों ने स्टांस, वहाँ पे एक तरह से हम लोगों ने इन्वॉल्वमेंट दिखाया था, तो ये सारी चीज़ें हो गई। आसपास के नेबर अब श्रीलंका हो गया, तो ये मालदीव्स हो गया, तो इन सारे जो छोटे छोटे हमारे नेबर्स हैं और कंट्रीज़ हैं, इनके साथ अगर आप हमारा एटीट्यूड देखिएगा तो वो एटीट्यूड थोड़ा यहाँ पे सेल्फ प्राइड का ज़्यादा रहा था, ठीक है। अब इसी को इन्होंने एग्जाम्पल से बताया है कि जब सोवियत यूनियन एक तरह से उन्होंने सुपर पावर की तरह स्टार्ट करना, एक तरह से एक्ट करना स्टार्ट कर दिया था अपने एलाइज के साथ में, क्योंकि उन्होंने क्या हुआ था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर उन्होंने जीता था, ठीक है, इसी रीजन से। और करंट कॉन्टेक्स्ट में आप 100% 110% देख जानते ही होंगे कि सोवियत यूनियन की अभी हालत क्या है, वो ऑब्वियसली डिसइंटीग्रेट हो चुका है पूरी तरह, ठीक है। तो ये बात आ गई। अब आगे देखिए, फिर यहाँ पे चाइना का इन्होंने एग्जाम्पल दिया है। तो चाइना का अगर आप देखिएगा तो चाइना ने चार डिकेड के आसपास लिया है, उन्होंने अपने माइट को यूएस के माइट के साथ एक तरह से मैचअप करने के लिए पहले खुद को प्रिपेयर किया है, ठीक है। पूरी तरीके से अपना फोकस एक तरह से इकोनॉमिक राइज की तरफ किया और अपने आप को पूरा डेवलप करने के बाद और पूरी तरीके से एक तरह से अपने आप को स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ बनाने के बाद और स्ट्रांग बनाने के बाद इन्होंने फिर यूएस के साथ एक तरह से पंगा लेना स्टार्ट किया, ठीक है। तो इंडिया के भी बारे में यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि इंडिया को इन्हीं सारे एग्जाम्पल से लर्न करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, ये मॉडर्न एग्जाम्पल से। और यहाँ पे वही ज़रूरत है कि एक जो एक हाई हैंडेड हाई हाई हैंडेडनेस दिखाते हैं हम लोग नेपाल के साथ और बाकी जो छोटी छोटी कंट्रीज़ के साथ, तो इसी चीज़ को यहाँ पे एक तरह से उसको कर्टेल करने की ज़रूरत है, क्योंकि यह जो हाई हैंडेडनेस दिखाते हैं यह भी एक गलत प्रेसिडेंस शो करता है बाकी कंट्रीज़ के साथ, और हो सकता है कि हम इसी चक्कर में बाकी जो कंट्रीज़ हमारी फेवरेबल कंट्रीज़ हैं, जैसे अफगानिस्तान हो गया और नेपाल हो गया या फिर बांग्लादेश है, तो इनसे रिलेशनशिप हम लोग ख़राब कर लें। तो नेपाल के ही एग्जाम्पल को और भी इन्होंने आगे बढ़ाया कि जब वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हुआ था तो इंडिया के साइड से काफ़ी सारा हाई हैंडेडनेस देखा गया था, तो इस कारण से हमारा जो यह ट्रेडिशनल और सिविलाइजेशनल एक अलाई है यह एक तरह से हमारी तरफ हॉस्टाइल टर्न होने लगा उसी पॉइंट से, ठीक है। और इसके अलावा हम लोगों ने अभी पॉलिटिकल मैप वाला जो पंगा कर दिया, अब यहाँ पे इसको सेकंड पॉइंट से रिलेट कर सकते हो आप कि जम्मू एंड कश्मीर का यहाँ पे एक तरह से एब्रोगेशन हुआ है स्पेशल स्टेटस का, जिस कारण से हमें एक नया मैप बनाना पड़ा। नए मैप में हम लोगों ने काला पानी वाला पंगा कर दिया। अब काला पानी वाला पंगा से क्या हुआ, तो ऑब्वियसली ये एक तरह से नमक रगड़ने जैसा हो गया, जो कि नेपाल बॉर्डर का डिस्प्यूट हमारे साथ ऑलरेडी था, तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम क्रिएट हो गया। तो तीसरा पॉइंट भी आपका मेरे ख्याल से क्लियर हो चुका होगा। यहाँ पे नेपाल का एग्जाम्पल इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया है, पर इसको बाकी कंट्रीज के कॉन्टेक्स्ट में भी आप देख सकते हो। इवन म्यांमार के भी कॉन्टेक्स्ट में देख सकते हो कि जो रोहिंग्या वाला इशू था तो उसमें भी थोड़ा बहुत पंगा हुआ था हमारे साइड से, हम लोगों ने अपनी कंट्री में उसको सही तरीके से टैकल नहीं किया था, तो इस कारण से वो वहाँ पे म्यांमार के साथ भी थोड़े बहुत इशूज आए थे, पर अभी सॉर्टेड है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये पॉइंट आ गया। अब आखिरी जो यहाँ पे पैराग्राफ है ये आपके तरह एक तरह से वे फॉरवर्ड की तरह इन्होंने बताया है।
तो यहाँ कंक्लूजन के तौर पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बेहतरीन इन्होंने लिखा है कि अभी करंट क्राइसिस को अगर इंडिया चाहता है कि उसको एड्रेस करे तो ज़रूरत क्या है, तो फॉरेन पॉलिसी ट्रेजेक्ट्री को रिकंसिडर करने की ज़रूरत है। इंडिया अगर देखिएगा तो एक बड़ा पावर है, बिग पावर है, और वर्ल्ड का यहाँ पे देख सकते हैं कि one of the world's biggest militaries India के पास है, नेचुरल नेवल फोर्स है इंडिया के पास, स्ट्रैटेजिक लोकेशन है इंडिया के पास इंडियन ओशन में। और इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो रिसोर्सेज बहुत सारे हैं, रिसोर्सेज की भी कमी नहीं है, और इसके कारण हम देख सकते हैं कि हमारा प्रेजेंस जो है वो ग्लोबल पॉलिटिक्स में काफ़ी बेहतरीन है। पर यहाँ पे सिर्फ जो चीज़ लैक कर रही है वो है स्ट्रैटेजिक डेप्थ, और यहाँ पे स्ट्रैटेजी में चेंज करने की ज़रूरत है जिससे ट्रैजेक्टरी चेंज हो और फिर हमारा पॉलिसी रीडिज़ाइन होकर फिर हमारे फेवरेबल में वो एक फेवर में काम करे। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आपको यह जो पर्टिकुलर एडिटोरियल है अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। और चूंकि अब देख रहा हूँ मैं कि पैंतीस मिनट हो गया है तो मैं तीन ही एडिटोरियल को डिस्कस करूंगा, पार्ट वन के टाइप पे इसको एक तरह से रिलीज करूंगा और फिर पार्ट टू में बाकी एडिटोरियल्स को देखेंगे। ठीक है, तो पहले अभी पहला हो गया एडिटोरियल, अब दूसरा एडिटोरियल देखते हैं। तो अब हम लोग आते हैं सेकंड एडिटोरियल पे, और मैंने जैसा आपको कहा सेकंड एडिटोरियल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे आपको कोविड से रिलेटेड पॉजिटिव्स भी दिखेंगे और यहाँ पे आपको कोविड से रिलेटेड निगेटिव्स भी दिखेंगे, और स्पेशली हेल्थ केयर सेक्टर में अगर आप देखोगे तो उससे रिलेटेड है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है क्योंकि अगर आप देखोगे तो मेन्स पर्पज से भी हो जाएगा और इवन इंटरव्यू पर्पज से भी ये हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसका डिस्कशन शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ देख सकते हैं इसका टाइटल क्या है, तो an opportunity to reshape the health care. तो जैसा मैंने आपको बताया कि यह हेल्थ केयर से रिलेटेड होगा, तो यहाँ पे वही बता रहा है कि कोविड बेसिकली हमें एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है जिससे हम लोग अपना जो हेल्थ केयर है उसको वापस से रीडिजाइन या रीशेप कर सकते हैं। तो अब सोचो, पहला वाला जो एडिटोरियल हम लोगों ने देखा वहाँ पे भी हम लोगों ने फॉरेन पॉलिसी को रीशेप करने की या रीडिजाइन करने की बात कही। अब यहाँ सेकंड वाला देख रहे हो आप, यहाँ पे हेल्थ केयर से रिलेटेड है। ठीक है, थर्ड वाला जब हम लोग डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे डाइटरी या फिर जो हमारा नॉर्मल बिहेवियर है डाइट से रिलेटेड और खान पान से रिलेटेड उसको वहाँ पे देखेंगे। ठीक है, तो चलिए सेकंड वाले पे पहले फोकस करते हैं। तो यहाँ पे ही बताया जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक एक तरह से हो सकता है कि हमें काफ़ी सारे डिजायरेबल चेंजेस भी करवा रहा है, और हो सकता है कि ये पहले हमारे पास एक चैलेंज की तरह हो, पर यहाँ पे प्रेजेंट सिनेरियो में हम लोग समझ सकते हैं कि काफ़ी सारी बेनिफिट्स भी हमें इसके मिली हैं। तो इसी चीज़ को इन्होंने डिस्कस किया है। तो इस एडिटोरियल को स्टार्ट करने में आप देख सकते हैं सबसे पहले इन्होंने बताया है कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के कारण हम लोग देख सकते हैं कि मैसिव डिस्ट्रप्शंस देखा गया है लाइफ्स में और बहुत सारी चीज़ों में हम लोगों ने देखा है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि डायरेक्ट डेवेस्टेशन हुआ है हेल्थ का। एपिडेमिक के कारण हम लोग जानते हैं कि लॉकडाउन लगाना पड़ा, लॉकडाउन के कारण भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आए, जैसे डायरेक्ट इफेक्ट हम लोग इनडायरेक्ट इफेक्ट देख सकते हैं कि इन्वायरमेंट के ऊपर पड़ा, लाइवलीहुड्स के ऊपर पड़ा, सप्लाई चेन्स के ऊपर पड़ा, इकोनॉमी के ऊपर हम लोग जानते हैं बहुत सारा पड़ा, इवन सोशल जो स्ट्रक्चर है उसके ऊपर भी पड़ गया। हम लोग जानते हैं कि जो लोग भी वल्नरेबल थे वो उन्होंने उनका वल्नरेबिलिटी और भी ज़्यादा बढ़ गया। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे एक तरह से इन्होंने स्टार्ट में बताने की कोशिश की है। अब इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो बहुत ज़्यादा डिस्कशन बेसिकली हुआ कि हमारी जो हेल्थ केयर सिस्टम की कैपेसिटी है उसके बारे में डिस्कशन काफ़ी ज़्यादा हुआ कि हमारी हेल्थ केयर सिस्टम की उतनी कैपेसिटी नहीं है कि इस लेवल के पैंडमिक को एक तरह से फाइट कर सके। ठीक है, तो ये पहली चीज़ बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुआ। पर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो health care as a business यहाँ पे डिस्कशन बहुत ही ज़्यादा कम हुआ और ज़्यादा एग्जामिन नहीं किया गया है। तो इसी चीज़ को इन्होंने आगे फर्दर करके इन्होंने बाकी डिस्कशन किया है और यहाँ पे फिर कुछ एक जो चेंजेस आए हैं हमारे बिहेवियर में भी, उसको भी इन्होंने एक तरह से बताने की कोशिश की है। तो पहला पॉइंट जो इन्होंने उठाया वो है care and the Covid impact. तो सबसे पहली चीज़ देख सकते हैं कि इंडियन हेल्थ केयर जो है प्रेजेंट सिनेरियो में काफ़ी ज़्यादा प्राइवेटाइज होते जा रहा है और लास्ट फ्यू डिकेज में यह काफ़ी ज़्यादा हुआ है। इसके कारण हम लोग देख सकते हैं कि मार्केट कॉम्पिटिशन भी काफ़ी बढ़ा है और यहाँ पे जो हेल्थ केयर अभी थ्राइव कर रहा है यह बेसिकली एक अनरेगुलेटेड फॉर्म में थ्राइव कर रहा है, ठीक है। रेगुलेशन है पर उतना ज़्यादा रेगुलेशन नहीं है। अब इसके कारण बहुत सारे क्वेश्चनेबल प्रैक्टिसेस भी सामने को आने लगे और यही सारे क्वेश्चनेबल प्रैक्टिसेस के कारण मीडिया और पब्लिक के आई में अगर आप देखिएगा तो एक ट्रस्ट, ट्रस्ट डेफिसिट एक तरह से खड़ा होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। इसका मैं सारी चीज़ों के बारे में आपको समझाऊंगा अभी आगे। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें हम लोगों ने देख ली। फिर अगर आप देखिएगा तो कोविड नाइन्टीन जो आया उसके कारण ड्रामेटिक रिडक्शन हम लोगों ने देखा कि जो भी पेशेंट्स हैं वो जो केयर सीक कर रहे हैं, केयर सीक करने का मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि जिनको एक तरह से इलाज कराना है या फिर उनको कोई भी चीज़ की जो तकलीफ है उससे रिलेटेड उनको काम कराना है, तो इसमें हम लोगों ने काफ़ी रिडक्शन देखा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो बेसिकली यहाँ पे प्लान्ड या फिर नॉन अर्जेंट केसेस में यहाँ पे काफ़ी सारा रिडक्शन देखा गया। साथ के साथ अगर कोई ऐसी सर्जरीज होती थी जो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है तो इन सब केसेस में आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारा रिडक्शन देखा गया। और बहुत सारे पेशेंट्स के अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो हेल्थ फैसिलिटीज़ को विजिट करने में भी एक तरह का स्केयर था, ठीक है, उनके अंदर एक भय बैठ गया हुआ था, जिस कारण से हम देख सकते हैं कि चूंकि भय बैठा है तो वो इलाज के लिए जाते नहीं थे हॉस्पिटल्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसी के कारण आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो कि कोलैटरल डैमेज भी काफ़ी सारा हुआ हुआ है। कोलैटरल डैमेज कैसे हुआ, तो यहाँ पे जो लोगों के पास, जो लोग देख सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल अगर आप इसको कोविड से ही रिलेट करके चलो, ठीक है, यहाँ पे बाकी बीमारी नहीं लेते कोविड से, तो अगर आपके पास माइल्ड सिम्टम्स हैं या फिर हो सकता है कि माइल्ड से भी थोड़ा प्री माइल्ड सिस्टम सिम्टम्स आए हैं मान लेते हैं, तो यहाँ पे मतलब सीवियर केस नहीं है, तो उस केस में क्या होगा कि लोग जो हैं वो जाना नहीं चाहते फैसिलिटीज़ में, क्योंकि उनको लगता है कि वहाँ जाएंगे फिर क्वारंटीन में रहना पड़ेगा, फिर और भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगे, और चूंकि हॉस्पिटल जाएंगे तो फिर वहाँ पर और भी ज़्यादा संक्रमण के चांसेस हो जाते हैं कि अगर मान लीजिए वो पर्सन पॉजिटिव नहीं भी है तो हो जाएगा वो पॉजिटिव, ऐसा माना जाता है इनके द्वारा, लोगों के द्वारा, तो इस कारण से वो हेल्थ फैसिलिटीज़ जाते नहीं हैं। इस कारण से क्या होता है कि चूंकि वो माइल्ड ही रह जाते हैं तो उनमें सुधार नहीं आता उनकी जो आ, मतलब तबीयत में, और फिर होता क्या है कि सीवियर जब केस हो जाता है तब उनको ऑब्वियसली जाना ही पड़ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वही जब सीवियर केस हो जाता है तब जब जा रहे हैं तो वहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेज भी हो सकते हैं ना कि या तो वो पर्सन फिर नॉर्मल होकर वापस आएगा या फिर उनकी डेथ हो जाएगी। तो यही कोलैटरल डैमेज के तौर पर इन्होंने बताया है। पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़ यहाँ पे यह भी बोला गया है कि बहुत सारे जो बीमारियाँ होती हैं, जैसे कुछ कुछ मतलब बेकार बीमारियाँ हो गई जो जिसके कारण फैटेलिटी काफ़ी सारा हो सकता है, तो उस केस में भी यहाँ पे लोग क्या करने लगे कि इंटरवेंशन को अवॉइड करने लगे। अब वही है कि इसका भी इंपैक्ट हो सकता है कि डेथ हो सकती है इस केस में।
तो ये पॉइंट आ गया, ठीक है। तो पहला तो निगेटिव पॉइंट आ गया। अब दूसरा अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे चूंकि लोग जा नहीं रहे हैं, ठीक है, मतलब विजिट नहीं कर रहे हैं हॉस्पिटल, तो बहुत सारे प्रोसीजर्स एक होते हैं जिससे वो एक तरह से बच रहे हैं खुद को। अब हम लोग जब भी डॉक्टर के पास आप जाओगे तो वो एक तरह से डायग्नोसिस करने के लिए काफ़ी सारे प्रोसीजर्स करवाते हैं, तो यहाँ पे वो सारे प्रोसीजर से भी हम लोग बच, एक तरह से बच रहे हैं, जो पेशेंट्स नहीं जा रहे हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ अगर आप यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे देखोगे तो यहाँ पे हिस्टेरेक्टोमी के बारे में भी बताया गया है। तो यहाँ पे हिस्टेरेक्टोमी भी कम हो गया। हिस्टेरेक्टोमी क्या होता है, तो बेसिकली यहाँ पे इसको कहते हैं कि वुमेन के जब यूट्रस को रिमूव करते हैं तो इसी को बोलते हैं। तो यहाँ पे अननेसेसरी ये वाला भी रिड्यूस हो गया। इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो सिजेरियन सेक्शंस में भी रिपोर्ट किया गया है कि काफ़ी सारा डाउन, डाउनवर्ड ट्रेंड देखा गया है, तो ये भी एक चीज़ आ गई। इसके अलावा आप देखिएगा तो यहाँ पे जो प्रोसीजर्स होते थे जैसे कि कोरोना स्टेंट्स का लगाना, नी रिप्लेसमेंट, कॉस्मेटिक सर्जरीज, ये सब चीज़ों में भी बहुत सारा हम लोगों ने देखा है कि काफ़ी सारा डिमांड में एक तरह से स्टॉपेज ही आ गया है, रिडक्शन भी आया है और डिमांड में स्टॉपेज भी आ गया है। इसके अलावा आप देखा, देखिएगा तो रूटीन एडमिशन भी जो हुआ करता था, जैसे ऑब्जर्वेशन से हो या इंश्योरेंस के क्लेम से हो, तो इसमें भी काफ़ी सारा कर्टेलमेंट देखा गया। तो ये आप इंपैक्ट एक तरह से देख रहे हो कि क्या कैसे कोविड नाइन्टीन का इंपैक्ट पड़ा है इस पर्टिकुलर चीज़ों में, ठीक है, हेल्थ केयर से ही रिलेटेड है, तो ये सारी चीज़ों में क्या क्या इंपैक्ट पड़ा है। अब यहाँ पे इन्होंने एक स्ट्रेंज ऑब्जर्वेशन ये भी देखा कि आप नोटिस करो यहाँ पे कि इमरजेंसी मेडिकल केसेस भी कम हो गए हैं, इसमें भी काफ़ी सारा डिक्लाइन देखा गया स्पेशली लॉकडाउन के टाइम पे। और यहाँ पे आप देखोगे तो जो केसेस रहे हैं हार्ट अटैक्स के या फिर स्ट्रोक से रिलेटेड, इसमें भी काफ़ी सारा रिडक्शन देखा गया है। तो ये एक स्ट्रेंज एक तरह से माना जा रहा है। तो यहाँ पे इसका रीज़न क्या हो सकता है, तो यहाँ पे कई सारे रीजन्स हो सकते हैं इन सारे ट्रू इमरजेंसीज का जो है एक तरह से कम होना, ठीक है। पहला जो यहाँ पे हो सकता है कि क्या हो सकता है यहाँ पे, तो अनपॉल्यूटेड एयर। हम लोग जानते हैं कि लॉकडाउन के कारण क्या हुआ, लॉकडाउन के कारण जितने भी गाड़ियां हैं और इंडस्ट्रीज वगैरह सब भी कुछ बंद थे, तो इससे क्या हुआ कि ऑब्वियसली पॉल्यूशन काफ़ी ज़्यादा कम हुआ। तो पहली, पहला पॉजिटिव। दूसरा पॉजिटिव यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वर्क स्ट्रेस कम हो गया, लोग घर पे थे तो वर्क स्ट्रेस कम हो गया, उनके ऊपर वर्क का ज़्यादा स्ट्रेस नहीं है, ठीक है, दूसरा पॉजिटिव। तीसरा आप देख रहे हो यहाँ पे कि होम कुक्ड फूड खा रहे हैं ज़्यादा, ज़्यादा लोग प्रेफर किए क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं था, एसेंशियल आइटम्स ही अवेलेबल थे, तो होम कुक्ड फूड खा रहे हैं। तो ये तीन चीज़ों, तीन कारणों के कारण, तीन पॉजिटिव्स के कारण आप एक तरह से बोल सकते हो कि यहाँ पे बिगर इंपैक्ट देखा गया हेल्थ पे, और यही आप एक तरह से बहुत सारे लोगों ने अज्यूम नहीं किया होगा इस चीज़ को, तो इसलिए मैंने इसको डबल कोट्स के अंदर में डालने की कोशिश की थी, डबल चेक्स के अंतर्गत, कि ये बहुत इंपॉर्टेंट एक तरह से इंपैक्ट देख सकते हो कि इससे हेल्थ में काफ़ी सारा इंप्रूवमेंट आया, ठीक है। पहला पॉइंट हो गया पॉल्यूटेड एयर नहीं, दूसरा पॉइंट आ गया वर्क स्ट्रेस नहीं, और तीसरा होम कुक्ड फूड। तो इसके कारण इंपैक्ट अच्छा खासा इंपैक्ट आया हेल्थ में, और यही सुधार के कारण आप देख सकते हैं कि इमरजेंसी मेडिकल केसेस जो है वो कम होना स्टार्ट हो गए, ठीक है। अब लॉकडाउन का एक और फेवरेबल इंपैक्ट आया कि ओवर डायग्नोसिस अगर हुआ करता था या ओवर ट्रीटमेंट हुआ करता था कई कई सारे इमरजेंसीज के केस में, तो वो भी कम हो गया। कैसे कम हो गया? तो ऑब्वियसली लोगों के जो भी डॉक्टर्स हैं उनके पास इतना फालतू टाइम नहीं होता कि वो किसी भी चीज़ का ओवर डायग्नोस करें, वो एकदम पिन पॉइंट डायग्नोसिस करने की कोशिश करते थे और उसी के बाद उसको, उसको मतलब निपटारा करने की कोशिश करते थे।
तो अगर इन सारी चीज़ों को ही अगर ध्यान पे रखा जाए और इवन गवर्नमेंट इन सारी चीज़ों को एक तरह से संज्ञान में ले, अपने ध्यान में ले और इसके बाद इसके ऊपर काम करे, तो यह हम लोग आगे चल के हो सकता है कि जो हमारा फ्यूचर हेल्थ केयर है वो काई काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है पेशेंट्स के लिए। क्योंकि अगर इसी चीज़ के ऊपर में काम कर लिया जाएगा तो हम देख सकते हैं कि काफ़ी सारा हमारे पास इंपैक्ट ही दिख रहा है कि इसका काफ़ी सारा पॉजिटिव इंपैक्ट है। इसके बाद चूंकि ये जो एडिटोरियल है बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से है, तो इसमें ही आगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बोला इन्होंने कि cartelisation of health care. Cartelisation का मतलब होता है कि डिफरेंट इंडस्ट्रीज एक तरह, एक तरह से आते हैं और किसी भी सर्विस या प्रोडक्ट का प्राइस को फिक्स करते हैं, पर ये जो प्राइस फिक्स करते हैं ये ऑब्वियसली कस्टमर्स के या कंज्यूमर्स के हित में नहीं होता। मतलब हो सकता है कि वो हाई प्राइस फिक्स कर दे, जैसे मान लीजिए अगर आपको कोई ऑपरेशन कराना है तो वो दो, दो लाख का एक मतलब वैल्यू सेट कर देंगे, ठीक है, और हो सकता है कि वो एक लाख या आधे मतलब पचास हज़ार में हो जाए, पर वही है कि दो लाख उन्होंने फिर भी अपने प्रॉफिट मार्जिन को लेकर उन्होंने सेट किया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लॉकडाउन या फिर इस पर्टिकुलर पैंडेमिक के कारण नेचुरल कर्व हुआ इस कार्टेलाइजेशन ऑफ हेल्थ केयर का। दूसरी चीज़ अगर आप देखिएगा तो काफ़ी सारे प्रैक्टिसेस में भी यहाँ पे खत-, कमी आई। जैसे आप देख सकते हैं कि डॉक्टर्स और हॉस्पिटल जैसे टेस्ट, ड्रग्स, रेफरल्स और प्रोसीजर्स को एक तरह से यहाँ पे, अ, प्रेस्क्राइब करते थे, तो ये सब चीज़ों में भी कमी आई। अब यहाँ पे एक और चीज़ अगर आप देखोगे तो जो यह पर्टिकुलर चीज़ों में जो कमी आई है इसका नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी था। नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस कैसे था, तो पहली चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प-, प-, मतलब यह जो अगर इंप्लीमेंटेड होता था कि, अ, यहाँ पे प्रोसीजर्स अगर करवा रहे हैं, एक्स्ट्रा ड्रग्स दे रहे हैं, रेफरल्स दे रहे हैं, तो इससे क्या होता था कि पेशेंट का एक्सपेंसेस इंक्रीज होता था, ठीक है। इसके अलावा जो राइट डॉक्टर के पास पेशेंट पहुँच नहीं पाता था, ये भी एक प्रॉब्लम आ जाता था। अप्रोप्रिएट इन्वेस्टिगेशन भी नहीं हो पाता था उस केस में, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी करवा रहे होते थे। और इसके अलावा इससे क्या होता था कि डॉक्टर पेशेंट का रिलेशनशिप का जो यहाँ पे ट्रस्ट होता था वो इरोड होने लगता था, ठीक है। तो ये एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट आ गया। अब यहाँ पे कई सारे ऐसे एथिकल डॉक्टर्स भी हुआ करते थे जो कि इस तरह के सिचुएशन में वो उनको अच्छा नहीं लगता था और उनके ऊपर भी बहुत सारा स्ट्रेस आ जाता था अबाउट दिस प्रोफेशन, ठीक है। तो वो सिनिकल हो जाते थे बहुत ज़्यादा। अब पैंडेमिक के कारण हुआ क्या, तो पैंडेमिक के कारण यह पर्टिकुलर प्रैक्टिसेस से एक तरह से फोर्स डिटॉक्स मिल रहा है हमारी हेल्थ केयर सेक्टर को। कैसे मिल रहा है, तो हम लोग देख रहे हैं कि अभी प्रेजेंट सिनेरियो में यहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ डॉक्टर के ऊपर सब कुछ एक तरह से बेस्ड है, बेड्स के ऊपर है, प्रॉक्सिमिटी के ऊपर है। तो ये सारी चीज़ों के बेस्ट बेस पे ही हम देख सकते हैं कि जो रेफरल सिस्टम है पेशेंट का और ये सब चीज़ें एक तरह से बना हुआ है। तो ये एक, इसको भी आप एक तरह से लेके चल सकते हो कि ये पॉजिटिव हो गया। इसके बाद अगर आप देखोगे तो कई सारे ट्रीटमेंट डिसीजंस भी हुआ करते थे जो डॉक्टर्स के द्वारा लिया जाता था और उनके द्वारा तभी भी लिया जाता था जब वो श्योर भी नहीं होते थे। अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे तो यहाँ पे टर्मिनल पेशेंट्स अगर आप देखोगे कई सारे होते हैं यहाँ पे, और स्पेशली यहाँ पे कैंसर के केस में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे होता क्या था कि कोई भी अगर टर्मिनल पेशेंट हुआ था तो उनको केमोथेरेपी प्रेस्क्राइब कर दिया जाता था। और यहाँ पे आप सिचुएशन देखो कि केमोथेरेपी के कारण क्या होता था कि इसके साइड इफेक्ट्स काफ़ी ज़्यादा हुआ करते थे और डिजीज़ से भी ज़्यादा हालत खराब हो जाती थी उस इंडिविजुअल की, मतलब इसका इंपैक्ट बहुत ज़्यादा हुआ करता था और क्वालिटी और स्पैन ऑफ लाइफ को एक तरह से बिना चेक किए केमोथेरेपी सजेस्ट कर दिया जाता था, तो इसका भी इंपैक्ट काफ़ी ज़्यादा होता था। अब प्रेजेंट सिनेरियो में क्या हुआ है, प्रेजेंट सिनेरियो में चूंकि कोविड नाइन्टीन लर्क कर रहा है तो यहाँ पे केमोथेरेपी से रिलेटेड डेंजर्स भी एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो इस कारण से लोग क्या कर रहे हैं, लोग एक तरह से प्रोज और कॉन्स को पहले वेइन कर रहे हैं इस पर्टिकुलर चीज़ को कराने के पहले। तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि ऑब्वियसली अगर मान लीजिए ऐसे ही, अ, मतलब, मस्तीखोरी के चक्कर में ही, मस्तीखोरी इसको आप बोल सकते हो, मस्तीखोरी के चक्कर में ही खाली केमोथेरेपी करवा दिया कि डॉक्टर को ठीक से पता भी नहीं है और फिर भी केमोथेरेपी करा रहे, तो ये एक तरह से ये भी कोविड नाइन्टीन के कारण एक तरह से बच रहा है हमारा। अब आगे यहाँ पे देखिएगा तो बहुत सारे लोग होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्थ ऑब्सेस्ड होते हैं। तो हेल्थ ऑब्सेस्ड क्लाइंट्स के लिए क्या होता था कि उनके ऊपर भी मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें हेल्थ चेकअप्स कराया जाता था कि आप पूरे फुल फुल बॉडी चेकअप करा लो, ये करा लो। तो ये सब चीज़ें भी एक तरह से अभी कर्टेल डाउन होने लगा है। और अगर आप लोगों का ही देखोगे तो लोग जो है वो प्रिवेंटिव हेल्थ की तरफ ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। अब कैसे, तो जैसे डाइट को मेंटेन करना, एक्सरसाइज करना, गुड शुगर कंट्रोल करना, फिर इसके अलावा आप देख सकते हैं कि टोबैको और स्मोकिंग को एक तरह से क्विट करना। तो लॉकडाउन के पीरियड में हम लोग जानते हैं कि चूंकि ये सब चीज़ें एसेंशियल आइटम्स में नहीं आती थी तो मिलते नहीं थे, अब मिलता नहीं था तो ऑब्वियसली लोग स्मोक नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब कालाबाजारी तो वह बात अलग है, हो जाए, पर यहाँ पे यही चीज़ है कि ये सब चीज़ें नहीं होती थी। तो इसका भी क्या फ़ायदा हुआ, इसका भी ऑब्वियसली आपके हेल्थ पे जो है वो एक पॉजिटिव एक तरह से इंपैक्ट देखा गया। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो चेंज आया वो देख सकते हैं कि जो भी लोग हैं उनके अंतर्गत ये बिहेवियरल चेंज आया कि कॉफिंग और स्पिटिंग जो है वो ओपन में नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि इसको पनिशेबल बना दिया गया, ऑफेंस बना दिया गया। तो इस कारण से ही आप समझ सकते हैं कि ये भी एक अच्छा खासा ट्रेंड आया है, चेंज आया है, जिसको आप बोल सकते हैं पॉजिटिव में ही काउंट कर सकते हो आप। तो अभी तक हम लोगों ने जितना भी डिस्कशन किया यहाँ पे पॉजिटिव्स डिस्कस किया। हम लोग बेसिकली क्या देख रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन जो पेंडेमिक है यह एक तरह से प्रेजेंट सिनेरियो में सेंटर स्टेज पे है और इस कारण से जो हमारा रोबस्ट, रोबस्टनेस है पब्लिक हेल्थ सिस्टम का ये एक तरह से चेक हो रहा है, ठीक है। अब इसके अलावा हम लोग यहाँ पे इंक्रीज इन्वेस्टमेंट भी हम लोग देख रहे हैं हेल्थ केयर सेक्टर में। तो हम लोग कह सकते हैं कि अननोइंगली या फिर अनविटिंगली हम लोग देख रहे हैं कि एक डिजायरेबल चेंजेस आ रहा है जो कि हमारे अनवारंटेड मेडिकल प्रैक्टिसेस हुआ करते थे उसके ऊपर कर्व भी लग गया इस कारण से। तो ये भी चीज़ें हो गई, एक तरह का डिजायरेबल चेंज आ रहा है पर ये अन-, अननोइंगली ही हो रहा है। पर, पर यहाँ पे जो पॉजिटिव्स मिल रहे हैं सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ पॉजिटिव्स ही मिल रहे हैं, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने सारे पॉजिटिव्स ही डिस्कस किए। इसका अगर आप देखोगे तो डेंजरस फॉल आउट भी है इस पर्टिकुलर डिसरप्शन का। तो आखिर क्या-क्या है यहाँ पे, तो पहली चीज़ आप देख सकते हैं कि ब्रेकडाउन हम लोग देख रहे हैं कि हमारा जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ है वो एकदम से ओवरबर्डन हो गया हुआ है, उसका ब्रेकडाउन हम देख रहे हैं। फिर यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो जो भी हेल्थ केयर वर्कर्स हैं ये बहुत टाइम से लगातार काम कर रहे हैं, अलग-अलग शिफ्ट में काम कर रहे हैं, तो इनका भी मोरल काफ़ी ज़्यादा नीचे जा चुका है। डेथ्स वो हमेशा इसे देख रहे हैं, मतलब वो एक तरह से वॉर लाइक सिचुएशन को फेस कर रहे हैं, ये भी हम लोगों ने एडिटोरियल में पढ़ा हुआ है। तो इस कारण से उनके ऊपर स्ट्रेस एक तरह से आया हुआ है। इसके अलावा आप देखिएगा तो प्राइवेट सेक्टर में भी हम लोग देख रहे हैं कि काफ़ी सारा कोलैप्स भी देखा जा रहा है इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड, और इसके अलावा क्योंकि उनके ऊपर देखिएगा तो काफ़ी सारा फाइनेंशियल स्ट्रेन बन के रह आ गया हुआ है। तो ये एक तरह से देख सकते हैं कि किस तरह से डेंजरस फॉल आउट है इस पर्टिकुलर चीज़ का। इसके अलावा हम लोग ये भी देख रहे हैं कि कई सारे जो हमारे कोविड वॉरियर्स हैं उनका भी लॉस हो रहा है, हमें उनकी भी डेथ हो जा रही है इस पर्टिकुलर पैंडेमिक को हैंडल करने में। तो ये सारे प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं हमारे सामने, एक तरह से खड़े हो रहे हैं। अब इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो लोगों को जो है वो बहुत बड़े बड़, बहुत बड़ा बड़ा यहाँ पे अमाउंट पे करना पड़ रहा है, ह्यूज बिल्स को पे करना पड़ रहा है सिर्फ कोविड नाइन्टीन को एक तरह से इसके स्प्रेड को रोकने के लिए। और अगर बीमारी हो जाती है तो फिर वही है कि हमें उसको कंटेन करने के लिए बहुत सारा बिल देना पड़ रहा है, पैसे बहुत ज़्यादा बर्बाद हो रहे हैं।
अब इस चीज़ के लिए सरकार ने क्या किया, तो सरकार ने प्राइवेट सेक्टर का जो भी अमाउंट है उसको ऊपर कैप लगाना शुरू कर दिया। पर यहाँ पे फिर क्या होगा कि यहाँ पे फिर वो क्या करेंगे, तो वो बाकी सारी चीज़ों में फिर अपना प्रॉफिट को एक तरह से ढूंढना स्टार्ट कर देंगे। अब जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पीपीई किट्स वगैरह इन सब चीज़ों में एक तरह से उसका अमाउंट बढ़ जाएगा। ये इंडस्ट्री यही करेगी ना कि कहीं ना कहीं से तो निकालेगी पैसा, तो यहाँ पे उस सब चीज़ों का वो बढ़ाना शुरू कर देंगे। फिर आगे अगर आप देखिएगा कि आर्टिफिशियल डिमांड भी एक तरह से क्रिएट करने लगेंगे बहुत सारी चीज़ों का, तो इन सब चीज़ों से फिर प्रॉब्लम जो है वो एक तरह से वापस से सामने आ जाता है। इसके अलावा यहाँ पे एक फियर ये भी है कि अब ये देख सकते हैं कि जो भी पैंडेमिक के कारण जो पॉजिटिव इंपैक्ट्स हम लोग देख रहे हैं, जो भी अननेसेसरी प्रैक्टिसेस के ऊपर में, ये हो सकता है कि जैसे ही नॉर्मल सी रीस्टोर हो तो ये सारी चीज़ें वॉश अवे हो जाएँ और फिर से वापस से जो पुराने प्रॉब्लम्स है वो वापस से क्रॉप अप कर जाएँ। तो यहाँ पे एंड में कंक्लूडिंग जो इनका पैराग्राफ है उसमें यह बोल रहे हैं कि अगर आप देखिएगा तो ये जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल है या फिर मेडिकल फ्रेटर्निटी है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि पब्लिक के अंतर्गत इस प्रोफेशन से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट बढ़ गया है। इसके अलावा हम लोग जानते हैं कि उनको हम लोग एक तरह से कोरोना वॉरियर की तरह ट्रीट कर रहे हैं, एज अ सोल्जर की तरह ट्रीट कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें भी हो गई। और कई सारे हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे कि अनडिजायरेबल प्रैक्टिसेस के भी ऊपर काफ़ी सारा कर्ब लग गया हुआ है। तो यहाँ पे इसी चीज़ के बारे में बोला जा रहा है कि यहाँ पे इन सब चीज़ों को आगे भी मेंटेन करने की ज़रूरत है, बनाए रखने की ज़रूरत है जब नॉर्मलसी हम लोग अचीव कर ले तब भी, जिससे यहाँ पे जो डॉक्टर पेशेंट का रिलेशनशिप है वो इसमें कोई ज़्यादा मतलब ऐसा ट्रस्ट डेफिसिट जो हो रहा था वो ट्रस्ट डेफिसिट वापस से कर्टेल डाउन किया जा सके और वापस से हमें, हमें जो इस तरह की जो पैंडमिक है, इस तरह का जो सीवियर थ्रेट आता है उसके लिए भी हम लोग प्रिपेयर्ड हो जाएँ। तो ये बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल आप देखोगे, यहाँ पे पॉजिटिव्स निगेटिव सब कुछ मिल गए और स्पेशली कोविड नाइन्टीन का हेल्थ केयर पे क्या इंपैक्ट पड़ा, पॉजिटिव निगेटिव, ये बहुत अच्छे तरीके से बताया। और स्पेशली यहाँ पे जो मैंने आपको बोला ना कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है, मतलब बिजनेस ओरिएंटेड होने के कारण यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हमारे सामने खुल के आई हैं। तो हो गया सेकंड एडिटोरियल। अब तीसरा एडिटोरियल आखिरी होगा इस पर्टिकुलर पार्ट वन का, इसके बाद जितने भी होंगे एडिटोरियल्स को हम लोग नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो ये वाला एडिटोरियल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है और मैं आपको समझाता हूँ क्यों। क्योंकि यहाँ पे बेसिकली जो इन्होंने डिस्कशन किया है वो बैलेंस डाइट से रिलेटेड इन्होंने डिस्कशन किया है और बैलेंस डाइट का फिर क्या इंपैक्ट पड़ता है न्यूट्रिशन पे, और फिर इसके अलावा फिर क्या इंपैक्ट पड़ता है पॉवर्टी के ऊपर में, फिर इसके बाद हेल्थ के ऊपर में क्या पड़ता है, और फाइनली इंप्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट और इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ है। तो इसी चीज़ को यहाँ पर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आप देखो यहाँ पे कि इसका टाइटल क्या है, तो the majority can not afford a balance diet. तो पहली चीज़ इन्होंने बताया है कि बैलेंस डाइट को बहुत सारे लोग एक तरह से यहाँ पे, यहाँ पे अफोर्ड ही नहीं कर सकते। तो सिचुएशन देख सकते हैं कितना ग्रिम हो जाता है अगर बैलेंस डाइट नहीं मिल रहा है तो उसके कारण काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। तो यहाँ पे इसी चीज़ को आगे इन्होंने डिस्कस किया है कि यहाँ पे ऐसा सिनेरियो है कि even millions who are above the poverty line, मतलब पॉवर्टी लाइन के ऊपर जो बहुत सारे मिलियंस हैं उनके पास भी एक्सेसिबिलिटी नहीं है यहाँ पे हेल्दी या न्यूट्रिशियस फूड इन इंडिया। तो यही सिचुएशन आप देख सकते हैं कि अगर उनको खाना अच्छा तरीके से मिलेगा नहीं तो उनका हेल्थ कैसे मेंटेन होगा, हेल्थ मेंटेन नहीं होगा तो फिर वो काम कैसे करेंगे, अगर वो काम नहीं करेंगे तो फिर पॉवर्टी आएगी, पॉवर्टी आएगी तो उसके कारण चूंकि उनका हेल्थ भी खराब है, पॉवर्टी भी है, तो फिर ऑब्वियसली वो आगे मतलब एक तरह से अनएम्प्लॉयमेंट को जन्म दे रहे हैं। तो यही सिचुएशन हो जाता है। तो इसी चीज़ को इन्होंने एक तरह से बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस किया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पैराग्राफ देखते हैं, इन्होंने पहले पैराग्राफ पे क्या बोला है।
तो पहले पैराग्राफ में इन्होंने स्टार्ट किया है कि एक मतलब एक एनालिसिस इन्होंने बताया है जो कि food and agriculture organisation that is FAO के द्वारा किया गया on hundreds of millions of people in India. ठीक है, तो पहली चीज़ यहाँ पे यही हो गई। और ये जो भी hundreds of millions of people हैं यहाँ पे बेसिकली इनका इन, इन, मतलब इंटरनेशनल पॉवर्टी लाइन जो है इसके, इसके अंतर्गत वाले मतलब आजू बाजू वाले जो लोग हैं आसपास लाई करते हैं उनको यहाँ पे एनालाइज किया गया। तो यहाँ पे पहली चीज़ पता होना चाहिए कि एफएओ क्या है। तो एफएओ के बारे में आप पता करिए, क्योंकि मैं अगर यहाँ पे इंक्लूड करूँगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो एफएओ के बारे में आप थोड़ा पढ़िए, इसका हेडक्वार्टर देखिए कहाँ पे है और इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में थोड़ा बहुत देखकर आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। ठीक है, अब आते हैं इंटरनेशनल पॉवर्टी लाइन कितनी सेट की गई है। तो यहाँ पे 1.90 डॉलर्स एक तरह से सेट की गई है परचेजिंग पावर पैरिटी के बेसिस पर पर पर्सन पर डे। ठीक है, तो ये आपको याद रखना होगा कि पर person per day purchasing power parity के बेसिस पे है। ठीक है, अब इसी के बारे में बताया जा रहा है कि यहाँ पे जो देख सकते हैं सिचुएशन की जो एफएओ ने यहाँ पे एनालिसिस किया है, यहाँ पे hundreds of millions of people का, यहाँ पे इंटरनेशनल पॉवर्टी जो है पॉइंट यहाँ पे 1.90 डॉलर्स का, इसके नीचे लाई करने वालों को क्या है। ठीक है, कि यहाँ पे, यहाँ पे उन लोग हैं जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते हेल्थ और न्यूट्रिशन डाइट का। तो ये पहले एनालिसिस इन्होंने किया। दूसरा यहाँ पे आप देखिएगा कि यहाँ पे इस एनालिसिस ने कंफर्म किया ये फैक्ट कि यहाँ पे जो हम लोग बोलते हैं कि पुअर न्यूट्रिशन जो है वो बेसिकली यहाँ पे मानते हैं हम लोग कि इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब है या फिर लोगों के पास इंफॉर्मेशन नहीं है, जानकारी का अभाव है, अवेयरनेस नहीं है, इस कारण से। पर ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे बेसिकली अफोर्ड ही नहीं कर सकते वो गुड डाइट को, इस कारण से वो हम लोग कह सकते हैं कि लोगों के अंतर्गत यहाँ पे पुअर न्यूट्रिशन एक तरह से लाई करता है। और हम लोग किसको ब्लेम करते आए हैं हमेशा से, तो लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन और न्यूट्रिशन, टेस्ट और कल्चरल प्रेफरेंसेस, तो हमेशा से हम लोग ये बोलते आए हैं। तो ये प्रीमिएटिव एक तरह से बोल सकते हो कि पुराना हमारा असेसमेंट रहा है, पर प्रेजेंट असेसमेंट हम लोग ऑब्वियसली कह सकते हैं कि उनके पास पैसा ही नहीं है कि गुड डाइट वो खरीदें। तो अब आप आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो देखते हैं कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि एफएओ के बारे में ही कि एफएओ जो है वो हर साल यूनाइटेड, एफएओ के बारे में पहले चीज़ बोला जा रहा है कि हर साल अगर आप देखिएगा तो ये पार्टनरशिप करती है अदर यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशंस के साथ में, ठीक है, और इनके साथ मिलकर एक रिपोर्ट को पब्लिश करती है जो कि होता है food security across the world. तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और फिर आखिर ये जो यहाँ पे ये जो मतलब एक तरह से एनालिसिस दे, दे रही है या रिपोर्ट दे रही है, या कि रिपोर्ट कौन सा है, तो रिपोर्ट के बारे में ही बताया गया कि यह जो है इसको कहा जाता है state of food security and nutrition in the world 2020 report. ठीक है, अब यही रिपोर्ट को आपको याद रखना है, सोफी रिपोर्ट, इसको, इसको एक तो शॉर्ट फॉर्म में याद कर सकते हो कि state of food security and nutrition in the world. ठीक है, अब यहाँ पे आपको फुल फॉर्म से एक तरह से ऑब्वियसली गेस नहीं कर सकते हो, इसलिए इसको आप पूरे नाम से ही याद रखना तो बेटर रहेगा। तो ये जो सोफी 2020 रिपोर्ट जो है यहाँ पे देख सकते हैं, इसका रिलीज जो डेट था वो जुलाई थर्टीन को रिलीज किया गया और इसी के अंतर्गत एक नया फीचर को ऐड किया गया जिसमें हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंतर्गत डिटेल्ड एनालिसिस था cost and affordability of healthy diets around the world. तो इसी चीज़ को इन्होंने काफ़ी सारा एक्सपैंड करके डिस्कस किया है। ठीक है, तो cost and affordability of healthy diets को यही एक तरह से एक्सपैंड करके डिस्कशन किया है। तो टाइप्स ऑफ डाइट इन्होंने सबसे पहला पॉइंट उठाया है कि टाइप्स ऑफ डाइट कितने तरह का होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि डाइट को इन्होंने तीन टाइप में डिफाइन किया है, तीन तरह के होते हैं। तो एक एक करके इसको देख लेते हैं।
तो यहाँ सबसे पहला डाइट जो होता है उसका इन्होंने बताया कि पहला, पहला टाइप होता है वो है कि बेसिक एनर्जी सफिशिएंट डाइट, ठीक है। तो बेसिक एनर्जी मतलब क्या हो गया कि कैलोरी इंटेक जितना चाहिए उतना एक तरह से सप्लाई कर रहा हो। तो अब आखिर कैलोरी, कैलोरी इंटेक कैसे आप एक तरह से डिसाइड कर सकते हो? तो यहाँ पे इन्होंने बेसिस बेसिकली बताया हुआ है कि अग-, जो यहाँ पे बेसिस रहता है वो एक हेल्दी यंग वुमेन जो कि 30 साल की होती हैं उनको यहाँ पे स्टैंडर्ड रेफरेंस लेके चला गया है और उनकी जो रिक्वायरमेंट होती है वो दो हज़ार तीन सौ तीन सौ उनतीस किलो कैलोरी होती है रोज़ दिन की, ठीक है, two thousand three twenty nine kilo calorie होती है। तो इसी के बेसिस पे बोला गया है कि बेसिक एनर्जी सफिशिएंट डाइट को एक तरह से डिसाइड किया जा सकता है। और यहाँ पे जो रिक्वायर्ड कैलोरी इंटेक है ये सिर्फ, अ, मतलब जो चीपेस्ट स्टार्ची सीरियल्स हैं अवेलेबल हैं उसी को एक तरह से इंटेक करके कवर कर लिया जाता है, ठीक है। तो चीपेस्ट स्टार्ची सीरियल्स क्या होते हैं? तो यहाँ पे राइस और वीट होते हैं, तो खाली राइस और वीट खा के ही इसको एक तरह से कवर अप किया जा सकता है। तो ये हो गया बेसिक एनर्जी सफिशिएंट डाइट, ठीक है, पहला हो गया टाइप। दूसरा अगर आप टाइप यहाँ पे देखिएगा तो न्यूट्रिएंट एडिक्वेट डाइट बोला जाता है उसको। अब न्यूट्रिएंट एडिक्वेट डाइट आखिर क्या होता है? तो यह ऐसा डाइट होता है जिसमें रिक्वायर्ड कैलोरी नॉर्म्स तो होता ही होता है, साथ के साथ स्टिपुलेटेड रिक्वायरमेंट जो होते हैं 23 मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का वो भी मेट हो जाता है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत कौन से डाइट आ जाएंगे? तो आप देख सकते हैं इसके अंतर्गत, अ, कॉस्ट आइटम्स, अ, जो लो लीस्ट कॉस्ट आइटम्स होते हैं डिफरेंट फूड ग्रुप्स के, उसको ही यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। तो यहाँ पे छोटी-छोटी चीज़ें आप एक तरह से पल्सेस वगैरह थोड़ा बहुत और सब्जियाँ एक तरह से इंक्लूड कर लो, ठीक है। तो ये हो गई बात। तो हम लोगों ने न्यूट्रिएंट एडिक्वेट डाइट देख लिया यहाँ पे। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरा टाइप कौन सा होता है? तो तीसरा टाइप यहाँ पे हेल्दी डाइट होता है, जो कि हमारा मेन कंसर्न है यहाँ पे। तो हेल्दी डाइट के बारे में बताया गया है कि ये ऐसा डाइट होता है जो कि कैलोरी नॉर्म को करता है कंप्लीट, इसके अलावा माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स नॉर्म को भी कंप्लीट करता है, साथ के साथ यहाँ पे अलाउ करता है कि कंजम्पशन किया जा सके डाइवर्स डाइट का फ्रॉम सेवरल फूड ग्रुप्स, मतलब अलग-अलग तरह के खानों का मिला के यहाँ पे एक तरह से डाइट बनाया जाता है। तो इसी को हेल्दी डाइट बोलते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल सीरियल्स तो आपने खाया, ठीक है, आपने वेजिटेबल्स भी खाया, पल्सेस भी इंक्लूड हो गया यहाँ पे, या फिर आप प्रोटीन भी यहाँ पे इंक्लूड कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें आप कह, कह सकते हो कि यह एक हेल्दी डाइट में आ जाएगा। अब आगे इन्होंने बताया है कि हेल्दी डाइट को अगर आप देखिएगा तो इसको डिफाइन करना बहुत ही डिफिकल्ट है, बहुत ही मुश्किल है, और ये बाकी दोनों डाइट के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स भी है। पर यहाँ पे एफ ए ओ जो है वो basically actual recommendations selected countries का यूज़ करके इसको एक तरह से व-, ब-, मतलब एसेस करने का काम करता है। अब इंडिया के इंडियन रिकमेंडेशन अगर आप देखिएगा तो इंडियन रिकमेंडेशन में जो हेल्दी डाइट है उसमें कंजम्पशन में कौन से कौन से आइटम्स आते हैं, कौन से कौन से ग्रुप्स के आते हैं, तो ग्रुप्स के देख सकते हैं कि छह ग्रुप का इन्होंने बताया है। एक हो गया स्टार्ची स्टेपल्स, तो स्टार्ची स्टेपल्स हम लोग जानते हैं राइस और वीट। इसके अलावा protein rich food, protein rich food का मतलब हो गया लेग्यूम्स, मीट और इसके अलावा एग्स, ये सारी चीज़ें आ गई। फिर डेयरी आ जाता है, फिर वेजिटेबल्स, फ्रूट्स एंड फिर आ जाता है फैट्स। तो ये छः ग्रुप एक तरह से आ जाते हैं हेल्दी डाइट्स में, ठीक है, जिसमें एक तरह का ग्रुपिंग ब-, बनाने की बात कही गई है। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे।
तो चूंकि हम लोगों ने पता चल गया है कि हम लोग को डाइट के टाइप क्या है और कौन सी कौन सी चीज़ें इंक्लूड होती हैं, तो इन्हीं सारी ग्रुपिंग्स को एक तरह से लेकर और प्रोडक्ट्स को लेकर यहाँ पे इन्होंने क्या किया, एफएओ ने यहाँ पे रिटेल प्राइसेस फिर इन पर्टिकुलर कमोडिटीज़ का 170 कंट्रीज़ में चेक किया और फिर लीनियर प्रोग्रामिंग टेक्निक्स वगैरह को लगा के, जो कि मैथमेटिक्स का एक टेक्निक है, इन सारी टेक्निक्स को लगा के उन्होंने हर एक डाइट का कॉस्ट एक तरह से यहाँ पे आइडेंटिफाई करने की कोशिश की। और यहाँ पे फिर इन्होंने फाइंडिंग्स कुछ ढूंढी जो कि हम लोग देख सकते हैं स्पेशली साउथ एशिया के लिए, क्योंकि हम लोग साउथ एशिया में रहते हैं तो साउथ एशिया के पार्ट का ही इन्होंने बताया है। तो यहाँ पे तीन फाइंडिंग्स मिली है, तीन फाइंडिंग्स को इन्होंने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है, तो उसी को देखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहली फाइंडिंग जो आप देख सकते हैं वो क्या कही गई है कि एनर्जी सफिशिएंट डाइट अगर आप देखोगे या फिर सिर्फ सीरियल्स खा के जो यहाँ पे कैलोरी को एक तरह से मीट करना हुआ, वो आप देख सकते हैं कि साउथ एशिया में 80% एक तरह से इसको माना जाता है, अराउंड 80 सेंट्स अ डे माना जाता है, 80 cents not percent, 80 cents a day माना जाता है, ठीक है। तो सेंट्स आप लोगों को मेरे ख्याल से पता होगा, 100 सेंट्स इज इक्वल टू एक डॉलर, तो 80 सेंट्स के अराउंड यहाँ पे कॉस्ट बताया गया है। और यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यह बेसिकली किसी भी पुअर पर्सन के लिए जो इस पर्टिकुलर एरिया में रह रहा है यह बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है, क्योंकि यहाँ पे जो हम लोग जानते हैं कि 1.9 डॉलर का यहाँ पे जो कट ऑफ है, पॉवर्टी लाइन है, तो इससे काफ़ी ज़्यादा कम है, ठीक है। तो इसके आगे इन्होंने यही बताया है कि आप जान सकते हैं कि कंट्री जैसे इंडिया जैसे पुअर कंट्री जैसे इंडिया है, इसके अलावा बहुत सारे साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं, तो वो इस यह पर्टिकुलर अमाउंट जो कैलोरी, कैलोरी है वो ऑब्वियसली मिल जाएगा उनको और खाली राइस और वीट खा के ही मिल जाएगा, ठीक है। तो पहला इन्होंने यह असेसमेंट फाइंडिंग किया। दूसरा अगर असेसमेंट अगर आप देखिएगा तो वो है न्यूट्रिएंट एडिक्वेट डाइट के ऊपर में। तो न्यूट्रिएंट एडिक्वेट डाइट का कॉस्ट इन्होंने बताया है कि two point one two dollars a day, ठीक है। अब ये two point one two dollars अगर आप देखिएगा तो जो पॉवर्टी लाइन यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है इससे थोड़ा ज़्यादा है। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो भी ऑब्वियसली पॉवर्टी लाइन के नीचे लाई करेंगे उनको तो न्यूट्रिएंट डाइट मिलने से रहा, नहीं मिलेगा। पर यहाँ पे आप एक चीज़ देखो कि ये जो अमाउंट है ये अमाउंट 1.9 से बड़ा है, ठीक है। अब बड़ा होने के कारण क्या हो गया कि जो उस पर्टिकुलर पॉवर्टी लाइन से जस्ट थोड़ा सा ऊपर होंगे उनको भी नहीं मिल पाएगा ये चीज़, तो ये भी एक परेशानी आ गई। और यहाँ पे सोफी रिपोर्ट के मतलब इसके अनुसार अगर आप देखिएगा तो इनके अनुसार person can not spend more than 63% of total expenditure on food. मतलब जितना वो कमा रहा है ऐसा नहीं है कि वो सारा पैसा जो है वो इस्तेमाल कर लेगा खा, खाना खरीदने में, खा, ऐसा कर नहीं सकता है वो, क्योंकि ऐसा अगर वो करेगा तो सस्टेन ही नहीं कर पाएगा। तो इसी के हिसाब से देख सकते हैं कि सोफी के रिपोर्ट में मेंशन किया हुआ है कि 63% ही स्पेंड किया जा सकता है और thirty three percent, thirty seven percent जो बाकी बचता है वो नॉन फूड एसेंशियल्स में इस्तेमाल होता है। तो अगर कोई पर्सन 1.9 डॉलर भी अगर कमा रहा है पर डे तो वो भी ऐसा नहीं है कि वो एक तरह से ऑब्वियसली यहाँ पे न्यूट्रिएंट एडुकेट डाइट के आसपास को खरीद सकता है, या फिर 2.12 अगर कोई कमा रहा है तो उनको भी नहीं मिलेगा ये, क्योंकि उनको अगर देखिएगा तो फिर इसका 63% निकालो ना, उतना ही अमाउंट वो खर्च कर सकते हैं। तो ये भी सेकेंड पॉइंट आ गया। तो हम लोगों ने यहाँ पे पहला जो पॉइंट था वो बेसिक एनर्जी सफिशिएंट वाला देख लिया कि ये तो ऑब्वियसली किया जा सकता है, लिया जा सकता है। सेकंड में देख लिया कि न्यूट्रिएंट एडिक्वेट डाइट जो है वो ऑब्वियसली नहीं लिया जा सकता बहुत सारे लोगों के द्वारा, इवन जो पॉवर्टी लाइन के ऊपर लाई करते हैं। और तीसरा पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हैं वो है कि हेल्दी डाइट जो है वो कॉस्ट करता है four point zero सेवन डॉलर्स। तो आप देख रहे हैं कि ये जो मतलब अगर दो डॉलर भी अगर इसका मान लेते हैं पॉवर्टी लाइन को तो इसका दुगुना है, दुगुना से भी ज़्यादा है। तो आप सिचुएशन देख सकते हैं कि ये more than twice the international poverty line ये हो गया। तो इसका तो ऑब्वियसली समझ सकते हो कि बहुत सारे लोग जो हैं इसको एक तरह से यूज़ नहीं कर सकते। और यही चीज़ इन्होंने बोला है कि हेल्दी डाइट जो है एक तरह से टोटली अनअफोर्डेबल है उन सारे मतलब लोगों के लिए जिनका जो मतलब पॉवर्टी लाइन से ट्वाइस अमाउंट भी अगर वो कमा रहे हैं, ठीक है। तो आखिर ये हेल्दी डाइट है क्या? तो हेल्दी डाइट में आखिर इंक्लूड क्या होता है? तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि सिक्स ग्रुप्स के चीज़ें इंक्लूड होती हैं। तो यहाँ पे इन्होंने इसका बताया कि हेल्दी डाइट आखिर किस चीज़ को इन्होंने एक तरह से असेसमेंट में लिया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि तीस ग्राम सीरियल, तीस ग्राम पल्सेस, तीस gram of meat, chicken, fish, तीस gram of egg, hundred grams of milk, hundred grams of vegetables, fruits, E T C, five grams of oil a day. तो ये सारी चीज़ों को अगर आप देखिएगा तो मिला के अगर आप देखेंगे तो ये हेल्दी डाइट की तरह एक तरह से सामने आता है। तो यहाँ पे इन शॉर्ट हमारे पास क्या आया असेसमेंट? तो इन शॉर्ट आया कि ये जो बैलेंस्ड या हेल्दी मील है ये एक तरह से काफ़ी ज़्यादा एक्स मतलब, मतलब काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है और एक्सक्लूसिव भी हो जाता है यह काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। तो अब चूंकि ये एक तरह का तरीके से रिपोर्ट है तो यहाँ पे नंबर्स तो होंगे ही। तो सोफी रिपोर्ट में जो अगर नंबर देखिएगा तो उन्होंने एस्टिमेट किया है कि 18% ऑफ साउथ एशियंस जो हैं, जिसका नंबर आप देख सकते हैं कि 586 मिलियन पीपल हैं, वो इस पर्टिकुलर, पर्टिकुलर जो हेल्दी डाइट है उसको अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है। Can not afford the nutrient adequate diet, sorry यहाँ पे न्यूट्रिएंट एडिक्वेट डाइट को एक तरह से वो अफोर्ड नहीं कर सकते, 18% तो कर नहीं सकते। और दूसरा यहाँ पे बताया गया है कि 58% अगर साउथ एशियंस को देखिएगा जो कि one, one thousand three seven, thirty seven millions होते हैं, तो ये लोग हेल्दी डाइट को नहीं कर सकते। तो आप देख सकते हैं कि अराउंड यहाँ पे 600 मिलियन पीपल को यहाँ पे न्यूट्रिएंट डाइट नहीं मिल रहा, और इसके अलावा यहाँ पे आप कह सकते हैं कि 1300 मिलियन पीपल को यहाँ पे, यहाँ पे ये नहीं मिल पा रहा, हेल्दी डाइट नहीं मिल पा रहा। तो सिचुएशन देख रहे हैं कैसे ग्रेव हो गई। तो ये तो हो गया यहाँ तक का डिस्कशन कि इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में क्या मेंशन किया हुआ है। अब इसी को रिलेट करना होगा कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के कारण क्या इसमें चेंजेस आ सकते हैं आने वाले में समय में। तो यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे इनका कहना है कि चूंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो इस पर्टिकुलर हेल्दी डाइट को अफोर्ड नहीं कर सकते, और स्पेशली लास्ट तीन महीनों में जब सिचुएशन और भी ज़्यादा ख़राब हुई है, तो यहाँ पे वही है कि अगर आप देखिएगा तो इसमें वही है कि इनका नंबर बोला जा रहा है कि जो लोग एक तरह से अफोर्ड नहीं कर सकते उनका नंबर और भी ज़्यादा बढ़ेगा। तो अभी हम लोगों ने तेरह सौ बोला है, तेरह सौ मिलियन के आसपास, हो सकता है कि आगे चल के और भी ज़्यादा इसका नंबर बढ़ जाए, ठीक है। और इसका नंबर बढ़ने का रीज़न क्या है, तो रीज़न ऑब्वियसली यहाँ पे है कि एम्प्लॉयमेंट, हम लोग जानते हैं कि एम्प्लॉयमेंट छिन गया है लोगों का, इनकम कोलैप्स देखा गया है, और मेजॉरिटी ऑफ द वर्कर्स एक तरह से जो थे वो इनफॉर्मल सेक्टर में थे, तो इनफॉर्मल सेक्टर में होने के कारण ऑब्वियसली ये सारी चीज़ों का इंपैक्ट पड़ गया है। अब यहाँ पे आते हैं, इन्होंने इंडियन पॉवर्टी को एक तरह से बताया है। तो इंडियन पॉवर्टी लाइन जो है 2011-12 का, तो ये तेंदुलकर कमेटी द्वारा एक तरह से डिफाइन की गई थी, और यह क्वेश्चन बनता भी है, आता भी है यूपीएससी में, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो इसके अंतर्गत आप देख सकते हैं तो यहाँ पे अमाउंट जो उन्होंने अर्बन एरिया के लिए पर डे सेट किया था वो रुपीज़ थर्टी थ्री था, और यहाँ पे रूरल एरियाज के लिए इन्होंने रुपीज़ ट्वेंटी सेवन एक तरह से सेट किया था। और इसी को अगर आप इंटरनेशनल पीपीपी प्राइस पे कन्वर्ट करोगे तो ये एक डॉलर के आसपास होता है, ठीक है। अब यहाँ पे वही है कि यहाँ जो इंडियन पॉवर्टी लाइन है, जो कि आप कह सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी पुराने लास्ट डिकेड में कोई भी रीडेफिनेशन इसका नहीं प्रोवाइड किया गया है। ये लोअर तो है ऑब्वियसली इंटरनेशनल पॉवर्टी लाइन से, जो कि सोफी में इस्तेमाल किया गया है, पर ऑब्वियसली यहाँ पे और भी ज़्यादा यहाँ पे लिमिटेशंस एग्जिस्ट करते हैं सोफी के मेथोडोलॉजी में। और यहाँ पे हम लोग ऑब्वियसली डायरेक्टली नहीं कह सकते कि इनको भी हेल्दी डाइट मिल सकता है, या अब यहाँ पे सिचुएशन और भी ज़्यादा ख़राब है ना, क्योंकि हमारा जो यहाँ पे पॉवर्टी लाइन है वो और भी ज़्यादा नीचे है, और हम लोगों को जितना अमाउंट मतलब जहाँ पे जो डिसाइड एक तरह से करके बता रहे हैं कि हेल्दी डाइट और न्यूट्रिएंट डाइट के बारे में, तो ये हमारे मतलब जो हमारे पॉवर्टी लाइन से उससे और भी ज़्यादा है, क्योंकि अगर आप देखिएगा तो जो न्यूट्रिएंट डाइट है वो दो डॉलर के आसपास है और यहाँ का पॉवर्टी लाइन क्या है एक डॉलर के आसपास, तो और भी ज़्यादा लोग एक तरह से एक्सेस नहीं कर सकते। और जब न्यूट्रिएंट डाइट एक्सेस नहीं कर सकते तो हेल्दी डाइट तो कर ही नहीं सकते, क्योंकि न्यूट्रिएंट डाइट यहाँ पे दो गुना है और हेल्दी डाइट चार गुना है, तो सिचुएशन और भी ज़्यादा ग्रिम हो जाता है। तो ये जो पहला पॉइंट आपको मैंने अभी डिस्कस करके बताया कि मतलब सिचुएशन और भी ज़्यादा ग्रिम है इंडिया के केस में, इसी को यहाँ पे इन्होंने फर्स्ट पॉइंट के तौर पे बताया है कि हम लोग जानते हैं कि यहाँ का जो पॉवर्टी लाइन है वो और भी ज़्यादा नीचे है, तो अब यहाँ पे वही हो जाएगा कि यहाँ पे ऑब्वियसली जब वो न्यूट्रिएंट डाइट एक्सेस नहीं कर सकते तो हेल्दी डाइट कहाँ से करेंगे, ठीक है। तो ये पहली चीज़ आ गई। फिर यहाँ पे अगर आप देखिएगा कि ये बताया जा रहा है कि हम लोग जानते हैं कि अरविंद पनागरिया जो हैं वो एक स्कॉलर हैं, तो उनके द्वारा भी बताया गया, बोला गया कि यहाँ पे कि पॉवर्टी लाइन अगर आप इंडिया के अंदर देखिएगा तो ऑब्वियसली यहाँ पे हो सकता है कि कंफर्टेबल एग्जिस्टेंस वो ना करे, पर यहाँ पे सब्सिस्टेंस, सबसिस्टेंस से ऊपर एक तरह से एग्जिस्टेंस के लिए ऑब्वियसली बैलेंस डाइट दे देता है। तो ये बात इन्होंने कही थी। पर यहाँ पे हम लोग सिचुएशन देख रहे हैं कि यह जो सोफी रिपोर्ट है एक तरह से कॉन्ट्रेरी है, एक तरह से पूरी तरह से कॉन्ट्रेरी है। पहला पॉइंट तो ये आ गया। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पे इन्होंने जो बताया है वह बोला है कि अगर इंटरनेशनल पॉवर्टी लाइन देखिएगा जो कि दो डॉलर के आसपास है, और वही दो इंटरनेशनल पॉवर्टी लाइन ही वह एक तरह से हमारा जो पॉवर्टी लाइन से दुगना है, तो ऑब्वियसली हम लोग कह ही सकते हैं कि यहाँ पे हेल्दी डाइट को अफोर्ड करना तो एकदम बा-, बात ही नहीं उठती यहाँ पे। तो यहाँ पे फिर आगे इन्होंने यही बोला है कि अगर हम लोग चाहते हैं कि हमारी कंट्री से मैल न्यूट्रिशन खत्म हो और फूड इनसिक्योरिटी भी खत्म हो, तो हमें सबसे पहले यहाँ जो अफोर्डेबिलिटी है हेल्दी डाइट का, इसको एक तरह से सुधारने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। और आगे फिर इन्होंने बोलना है, बोला है कि यहाँ पे सरकार को क्या करना चाहिए, तो सरकार को एटलीस्ट एक न्यूट्रिशियस मील जिसमें प्रोटीन, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हो, यह इंश्योर करना चाहिए मेजॉरिटी ऑफ द पीपल के लिए, और पार्टिकुलरली यहाँ पे जो तब जब टाइम ऑफ क्राइसिस है तब तो देना ही चाहिए। अब यहाँ पे इन्होंने स्कीम जो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, तो ये एक तरह से ऑफर करता है फ्री फूड जो कि नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी तक एक्सटेंड कर दिया गया। अब यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि पाँच के जी वीट और राइस या फिर एक के जी ऑफ ग्राम दिया जाता है या लेंटिल्स दिया जाता है, जो कि, अ, मतलब मंथ, अ, फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। तो ये एक अच्छा खासा त-, तरीका, मतलब एक मूव है। और यहाँ पे जो लोग होंगे जिनके पास राशन कार्ड है ऑब्वियसली, और नहीं जिनके पास है उनको भी अलग से, अ, कुछ प्राइस देकर दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये भी एक तरह से तरीका किया गया है, ये अच्छा मूव है। पर यहाँ पे वही है कि यह इस तरह के मूव्स जो हैं, यहाँ पे जो बड़ा प्रॉब्लम एक तरह से ग्रो हो रहा है मेल न्यूट्रिशन से रिलेटेड, ऑब्वियसली इसको तो एड्रेस नहीं कर सकता, तो और भी बहुत सारे चेंजेस लाने की ज़रूरत है।
तो अब आप चूंकि देख चुके हो कि तीन जो एडिटोरियल हम लोगों ने डिस्कस किया उसी में एक घंटे से ऊपर हो गया है, तो अब इसको पार्ट वन को हम मैं यहीं पे एंड करता हूं और फिर पार्ट टू में जो बचे हुए editorials हैं उसको डिस्कस करेंगे। और मैं आपको फिर से वही रीज़न बता देता हूं कि ये जो भी editorials हैं बहुत ज़्यादा डीप में इसके लिए डिस्कशन करना पड़ गया क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसमें, ठीक है। तो आप पहले पार्ट वन देखो आराम से, पार्ट टू के लिए मैं काम तुरंत से इसको अपलोड करके फिर, फिर मैं शुरू कर दूंगा। So thank you so much for watching.